हेलो बच्चों, कैसे हो? HARYANA DTSE class 11th physics solution में आपका स्वागत है। उम्मीद करता हूं आपका पेपर अच्छा रहा होगा। Myself Deepak Bhola, team physics CLC Sikar. चलो आज अपन इसका Solution देखते हैं, क्लास 11th का जो आपका पेपर हुआ है। तो देखिए ये रहा फर्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर। देखो क्या कह रहा है आपसे, 5 equal forces of 10 newton each are applied on one point. ठीक है, मतलब पांच एक समान बल लग रहे हैं समान एंगल पे, एक ही तल में सारे के सारे बल उपस्थित हैं, तो हमें नेट फोर्स निकालना है। तो देखिए नेट फोर्स बेटा क्या बोल रहा है यहाँ पे, इससे एक बॉडी है, ठीक है, यहाँ पे जो फोर्स लग रहे हैं पांच फोर्स इक्वल इक्वल एंगल पे लग रहे हैं, सारे के सारे इक्वल इक्वल एंगल पे लग रहे हैं, ठीक है, इक्वल इक्वल एंगल पे सारे के सारे फोर्स एक्ट हो रहे हैं एक ही तल में। तो इस तरह से अगर फोर्स लग रहे होते हैं तो हम देखें सिमेट्रिसिटी के अनुसार, जो इसकी सममितता है सिमेट्रिसिटी के अनुसार इस बॉडी पे नेट फोर्स क्या बनेगा, जीरो। ठीक है, वेक्टर एडिशन अपन समझ सकते हैं, परिणामी सदिश जो पढ़ते हैं आप रिजल्टेंट वेक्टर, इस पे नेट फोर्स क्या हो जाएगा, जीरो। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा बेटा, फर्स्ट। ठीक है, चलो अब देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए जरा, नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि एक भौतिक राशि की इकाई यू है, मतलब आपको यूनिट दे रखी है, इसकी यू यूनिट है, ठीक है, तो n और इसका संख्यात्मक मान n है, तो n और u में क्या रिलेशन होगा, ठीक है, तो n एंड u में रिलेशन क्या होता है, देखिए जैसे आप जानते हैं कि किसी भी फिजिकल क्वांटिटी को आपको मेजर करना है, भौतिक राशि को आपको नापना है, तो हमें उसके लिए एक मात्रक और एक इसके मान की वैल्यू की जरूरत पड़ती है, मतलब यूनिट भी चाहिए और उसकी वैल्यू भी चाहिए। जैसे सीधी सी बात है, आप बोलते हैं मान लो 5 किलोग्राम शुगर, ठीक है, 5 किलो चीनी बोलते हैं, ठीक है, उसी को हम यही बोल सकते हैं कि 5000 ग्राम चीनी, ठीक है, 5000 ग्राम शुगर, ठीक है, तो दोनों ही वैल्यू इक्वल है, ठीक है, बट आप सोचिए यहाँ पे किलोग्राम बड़ी यूनिट है, बट उसके आगे अपन ने क्या लिखा है 5, मतलब मान आगे छोटा लिखा हुआ है। और ऐसे ही ग्राम, ग्राम स्मॉल यूनिट है और उसके आगे आपने क्या लिखा है 5000, ठीक है, तो कहना मतलब है कि यहाँ पे स्मॉल यूनिट अगर आप यूज करोगे तो उसके आगे वैल्यू आपको क्या लेनी पड़ेगी, बड़ी वैल्यू, और अगर आप यूनिट ले रहे हो बड़ी तो वैल्यू छोटी हो जाएगी, तो दोनों में संबंध क्या होगा, n proportional to 1 upon u, ठीक है, इस तरह अपन कह सकते हैं n is proportional to 1 upon u। Clear. चलो अब देखें नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा आपकी स्क्रीन पर, देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है आपसे, ये एक इक्वेशन दे रखी है P plus A upon V square V minus B equal to R T। मैं इसको आपको A की डायमेंशन बतानी क्या होंगी, डायमेंशंस ऑफ A। तो देखिए यहाँ P plus A upon V square है, दो फिजिकल क्वांटिटीज ऐड हो रही हैं, कौन, P and A upon V square, ये तभी ऐड हो सकती है जब इन दोनों की डायमेंशन सेम हो, मतलब यहाँ पे इस P की डायमेंशंस V में क्या होनी चाहिए, A upon V square के इक्वल, ठीक है, तभी हम इनको आपस में ऐड कर सकते हैं। तो यहां से देखो P, P की, P मतलब क्या है, प्रेशर है, ठीक है, प्रेशर के लिए डायमेंशंस अपन देखें, यहाँ पे होती है प्रेशर होता है force upon area, pressure is equal to force upon area, ठीक है, ये A upon we square, ठीक है, तो यहां से हम A अपन देखें, यहाँ पे चलो इनकी डायमेंशन रखते हैं, हमें A की निकाल लेना, F की रखें, F की डायमेंशन क्या होती है बच्चों, M L T minus two, M L T minus two. A area है, एरिया की डायमेंशंस एल टू, ठीक है। स्मॉल ए की तो हमें फाइंड करनी है, ठीक है। और यहाँ पे V square volume, V volume है, आयतन है, आयतन की डायमेंशन क्या होती है एल क्यूब, और यहाँ स्क्वायर लगा हुआ है, एल पावर कितना हो जाएगा सिक्स, एल पावर सिक्स, ठीक है। अब यहाँ पे इसको हम सॉल्व करें तो देखिए यहाँ से एक एल से तो ये एल कट गया, यहाँ पे इससे एक कट गया, एल पावर फाइव आएगा, एल पावर फाइव को उधर मल्टीप्लाई कर दो, M L five T minus two, M L five T minus two, कौन सा आंसर आ गया fourth, M L five T minus two, ये इसका रिजल्ट बन जाएगा। ओके, चलो अब आगे देखते हैं next question, question number fourth. देखिए क्वेश्चन नंबर फोर्थ में आपसे क्या कह रहा है, देखिए इधर क्वेश्चन नंबर फोर्थ, देखो क्वेश्चन फोर्थ में आपसे कह रहा है कि एक कार है, ठीक है, जो स्टार्टिंग में टू मीटर पर सेकंड स्क्वायर के एक्सेलरेशन से स्टार्ट हो रही है, ठीक है, फिर नियत दर से मंदित होकर वापस रेस्ट कंडीशन में आ गई है, ठीक है, पहले तो एक्सेलरेशन लग रहा है, बाद में रिटार्डेशन और बाद में रुक गई कार ये, ठीक है। तो आपसे कह रहा है कि टोटल टाइम टेकन कितना है थ्री सेकंड, इस जर्नी का टोटल टाइम थ्री सेकंड है, हमें यहाँ पे निकालना है टोटल ट्रेवल डिस्टेंस निकालनी है, ठीक है। तो कैसे करेंगे इसको देखिए, इस तरह से आप समझें, यहाँ बच्चों एक कार है, यहाँ से इस तरह से चल रही है कार, देखिए बेटा यहाँ पे इसमें इसकी इनिशियल वेलोसिटी कितनी है जीरो है, ठीक है, इनिशियल वेलोसिटी यहाँ पे इसकी जीरो है, ठीक है। इसमें एक्सेलरेशन पहले कितना था, इसमें एक्सेलरेशन टू, तो एक्सेलरेशन पहले टू था, फिर यहाँ पे इसने कोई वेलोसिटी v ऑब्टेन करी, फिर इसमें क्या लगा रिटार्डेशन, रिटार्डेशन मतलब माइनस में लगेगा, माइनस फोर बोला गया है, ठीक है, और बाद में आप इसकी वेलोसिटी क्या हो गई है जीरो हो गई है, ठीक है। अब बच्चों यहाँ पे इसने ये टाइम इसको लगा टी वन और इसका डिस्प्लेसमेंट ये एस वन है, यहाँ टाइम लगा टी टू, ये डिस्प्लेसमेंट एस टू है, ठीक है। अब हमें यहाँ पे इसमें देखो क्या बताना है, S one plus S two की वैल्यू निकालनी है, हमें T one plus T two का टोटल टाइम कितना देगा है थ्री। तो यहाँ से पहले इक्वेशन बनाए, देखिए हम लगाते हैं यहाँ पे फर्स्ट इक्वेशन ऑफ मोशन इस दौरान, इस जर्नी में, तो इस जर्नी में लगाने पहले अपन इस जगह देखिए v is equal to, v is equal to u plus a t, तो zero plus two into T one, क्या लगा दिया मैंने v is equal to u plus a t। तो यहाँ से टी वन की वैल्यू क्या आ गई, टी वन की value v upon two, T one की वैल्यू v upon two आ गई है, ठीक है। ऐसे ही अब यहाँ पे अगर अपन s वाली इंफॉर्मेशन लगा दें, s equal to U T plus half A T square, ठीक है। चलो इसको बाद में लगाते हैं, इसको छोड़िए, पहले अपन यहाँ पे v निकाल लिया। ऐसे ही इस पार्ट के लिए अपन देखें, यहाँ पे वापस फर्स्ट इक्वेशन ऑफ मोशन लगा दें, final velocity zero is equal to initial velocity v, ठीक है, plus A T means minus four into T two. तो यहाँ से टी टू निकालेंगे तो T two is equal to क्या जाएगा बेटा, v upon four, T two is equal to आ गया we upon four. अब हमें T one plus T two value कितनी दे रखी है, थ्री, ठीक है, T one plus T two की वैल्यू आपको थ्री दे रखी है। तो यहाँ से इन दोनों को जोड़ेंगे, v by two plus v by four करेंगे तो कितना आ जाएगा three v by four is equal to three. तो यहाँ से थ्री से थ्री कट गया, तो यहाँ से v is equal to कितना आ गया फोर। तो आपने पहले चेक कर लिया कि वेलोसिटी कितनी आई, फोर मीटर पर सेकेंड, ठीक है, वेलोसिटी आ गई फोर मीटर पर सेकेंड। चलो अब यहाँ पे देखिए, अब हमें S1 plus S2 का टोटल मान निकालना है। पहले S1 देखें, S1 UT, हम जो इक्वेशन लगा रहे हैं, हमें यहाँ पे देखिए वेलोसिटी पता चल चुकी है, तो यहाँ पे आप और टाइम भी अपन देखते हैं, टाइम कितना हो जाएगा यहाँ पे T1, यहाँ पे आप देखिए T1 की वैल्यू आ जाएगी T1 is equal to T1 is equal to V by two A, मतलब फोर बाई टू, ठीक है, कितना हो गया ये टू सेकेंड, ठीक है, टू सेकेंड। और यहाँ से T2 निकालेंगे V by four, तो T2 is equal to V by four, मतलब फोर बाई फोर, कितना हो गया ये वन सेकेंड। ये लो, ये T1 and T2 आ गए। अब S के लिए आप लगा सकते हो second equation of motion, S equal to U T plus half A T square, तो यहाँ पे इनिशियल वेलोसिटी कितनी है zero plus half A T square, A कितना बच्चों टू, एंड टाइम T1 आपने निकाला कितना था टू, टू स्क्वायर कर देंगे, ठीक है, तो कितना आ गया ये फोर हो गया, क्योंकि टू से टू कट जाएंगे, फोर आ जाएगा ये S1। अब S2 निकालें इस आगे वाली जर्नी के लिए, S equal to वापस वही U T plus half A T square, तो इनिशियल वेलोसिटी कितनी है फोर है, ठीक है, इनिशियल वेलोसिटी फोर है, तो यहाँ पे फोर यहाँ पर निकाला था ut, ठीक है, plus half A T square, तो t यहाँ पे कितना है T two one plus half A T square, तो हाफ ए, ए कितना है यहाँ पे minus four into time square, time कितना रखा है वन, ये लो वन स्क्वायर, ठीक है, S equal to U T plus half A T square कर दिया, कितना हो गया फोर, और ये माइनस टू, फोर में से टू गया कितना आएगा टू, ठीक है, तो अब S one plus S two कर दो कितना आएगा सिक्स, तो ये तो इसका आंसर है, S is equal to S one plus S two कर देंगे तो कितना आ गया सिक्स, तो हम ये टिक कर देंगे फोर्थ आंसर, ठीक है, अच्छा क्वेश्चन है ये, ठीक है। चलो अब आगे देखते हैं इसमें नेक्स्ट क्वेश्चन, देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा है question number five, question number five ये रहा आपकी स्क्रीन पर, तो देखिए क्वेश्चन नंबर फाइव यहाँ पे आपसे कह रहा है कि एक स्कूटर जो है अपनी टोटल जर्नी का one third one third one third जो पार्ट है, एक तिहाई एक तिहाई भाग इन इन स्पीड से चल रहा है, ठीक है, हमें इसकी माध्य चाल निकालनी है, मीन स्पीड निकालनी है, ठीक है। तो यहाँ पे वी एवरेज, एवरेज स्पीड क्या होती है, देखिए V average is equal to कैसे निकालते हैं, total distance upon total time, तो total distance S one plus S two plus S three and total time T one plus T two plus T three, ये अपन कर देंगे S one plus S two plus S three and T one plus T two plus T three, clear. अब देखिए, अब टोटल डिस्टेंस अगर मान लो एस है तो every one third one third part क्या होगा एस बाई थ्री, ये S by three, S by three and S by three, one third one third part हो गया, डिवाइड बाय टाइम। अब हमें टाइम की इंफॉर्मेशन दी नहीं है, लेकिन स्पीड की इंफॉर्मेशन दे रखी है एंड डिस्टेंस की इंफॉर्मेशन दे रखी है। आप जानते हैं टाइम is equal to होता है distance upon speed, time is equal to distance upon speed कर दें तो डिस्टेंस तो कितनी है एस बाई थ्री और स्पीड का भाग लगा देंगे यहाँ पे टेन से डिवाइड कर देंगे, ठीक है। फिर टी टू रखेंगे डिस्टेंस अपॉन स्पीड, तो डिस्टेंस तो कितनी है एस बाई थ्री, स्पीड का डिवाइड कर दिया इसमें ट्वेंटी से, ठीक है। फिर ऐसे ही यहाँ पे एस बाई थ्री और इसमें स्पीड का डिवाइड कर देंगे सिक्सटी से, ठीक है, तो यहाँ से इस पूरे को सॉल्व कर लीजिए, तो सॉल्व करने पे यह आ जाएगा 18, तो यहाँ से इसका आंसर आ जाएगा 18 किलोमीटर पर आवर। इस तरह से आप इसको सॉल्व कर सकते हैं। क्लियर? चलो अब देखें आगे next question, next question, question number 6। देखिए क्वेश्चन नंबर 6 ये रहा आपकी स्क्रीन पर। क्वेश्चन नंबर 6 क्या कह रहा है आपसे, आपको यहाँ पे time and x relation given है, एक्स मतलब position versus time relation given है, स्थिति और समय के मध्य ग्राफ संबंध दे रखा है आपको, समीकरण दे रखी है। आपसे पूछा है उस टाइम इसका डिस्प्लेसमेंट क्या होगा जब ये अपनी दिशा परिवर्तित करता है, मतलब अपनी डायरेक्शन चेंज करता है। डायरेक्शन बच्चों चेंज कब होती है, जब इसकी वेलोसिटी जीरो होती है। डायरेक्शन चेंज करते टाइम पे एक मोमेंट के लिए इसकी वेलोसिटी क्या बनेगी, जीरो। तो हमें वेलोसिटी को जीरो करना है, तो बच्चों इक्वेशन एक्स की गिवन है, वेलोसिटी कैसे निकालेंगे, डिफरेंशिएशन करके, कर डालो इसका अवकलन। तो v is equal to d x upon d t, इसका करें डिफरेंशिएशन, तो डिफरेंशिएशन कितना आएगा, 2 का तो जीरो और इसका कितना आएगा 12, ठीक है, t का 1 हो जाता है, 12 तो कांस्टेंट, t का 1 हो गया, सिक्स टी स्क्वायर का क्या हो जाएगा डिफरेंशिएशन ट्वेल्व टी, ठीक है, ट्वेल्व टी। अब इसको हमें क्या करना है, जीरो करना है, ठीक है, जीरो कर दिया क्योंकि डायरेक्शन चेंज के टाइम पे वेलोसिटी जीरो होगी, ठीक है, तो minus twelve plus twelve T, तो यहाँ से आप देखिए t is equal to कितना आ गया 1, तो t is equal to 1 second वह टाइम है जब ये अपनी डायरेक्शन चेंज कर रहा है। क्या चेंज कर रहा है, डायरेक्शन, ठीक है। चलो अब आगे बढ़ते हैं, इस पे हमें क्या निकालना है, उस टाइम डिस्प्लेसमेंट निकालना है। अच्छा डिस्प्लेसमेंट किसे कहते हैं, डिस्प्लेसमेंट बोलते हैं स्थिति में परिवर्तन को, change in position is called displacement, ठीक है, स्थिति में परिवर्तन को विस्थापन बोलते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे बच्चों देखो पहले t बराबर जीरो पर हम चेक करें, at t is equal to zero, t is equal to zero पर इसकी जो इनिशियल पोजीशन है x1, मतलब इसकी प्रारंभिक स्थिति क्या है, कुछ नहीं है, इस इक्वेशन में t बराबर जीरो रखिए तो 2 माइनस या रखेंगे जीरो जाएगा, प्लस यहां रखेंगे जीरो जाएगा, तो इसकी इनिशियल पोजीशन क्या है 2, ठीक है, इनिशियल पोजीशन 2 है। अब t is equal to one पे देखें, जब अपनी ये डायरेक्शन चेंज कर रहा है तो t is equal to one पे निकालते हैं इसकी नई स्थिति क्या है, new position x2 is equal to, रखिए t is equal to one इस इक्वेशन में, तो यहां से यहां रखेंगे 2 माइनस ट्वेल्व, क्योंकि t को 1 रखना है ना बेटा, t को 1 रखना है, यहां रखेंगे t को 1 तो प्लस सिक्स, ठीक है, ये अपन रख दिया, तो क्या हो गया यहां से six and two eight, eight minus twelve करेंगे माइनस फोर, ठीक है, ये आ गया। अब यहाँ पे हमें क्या निकालना है, डिस्प्लेसमेंट, मतलब x2 two minus x one, तो जो इसका विस्थापन है डिस्प्लेसमेंट बराबर क्या होता है x2 two minus x one, कर डालो x2 minus x one, कितना आ गया minus six, minus four minus two is equal to minus six, तो इसका आंसर क्या आ गया माइनस सिक्स, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं, ठीक है, next question, question number seven. देखिए क्वेश्चन नंबर सेवन क्या कह रहा है आपसे, आपसे कह रहा है एक साइकिल और एक ट्रक है, दोनों सेम मोमेंटम से गति कर रहे हैं, दोनों का मोमेंटम संवेग समान है, ठीक है, किसकी काइनेटिक एनर्जी अधिक होगी ये पूछ रहा है, किसकी गति जो है ज्यादा होगी। तो देखिए यहाँ पे काइनेटिक एनर्जी के बारे में आप जानते हैं, काइनेटिक एनर्जी का फॉर्मूला होता है kinetic energy is equal to P square upon two M. या चलो पहले ही देख ले, काइनेटिक एनर्जी होती है हाफ एम वी स्क्वायर, सुना नहीं सुना आपने, हाफ एम वी स्क्वायर, ठीक है। अब एक काम करें, उसमें ऊपर नीचे एम से मल्टीप्लाई कर दें, तो एम से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर देंगे, M square V square upon two M. M से मैंने ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर दिया, क्यों कर दिया, क्योंकि ये क्या बन जाएगा बच्चों, ये बन जाएगा मोमेंटम, मतलब square, P square, P square upon two M. अब आपसे बोला गया है कि इनका मोमेंटम सेम है, ठीक है, पी यहाँ पे सेम है, तो पी सेम है तो ई प्रोपोर्शनल टू क्या आएगा, one upon M. E proportional to जाएगा वन अपॉन एम, क्योंकि यहाँ पे पी सेम है तो E proportional to one upon M, इसलिए जिसका मास कम होगा, जिसका द्रव्यमान कम होगा, उसकी काइनेटिक एनर्जी ज्यादा होगी। तो किसका मास कम है, किसका है, साइकिल का। साइकिल का मास कम है, इसलिए साइकिल की काइनेटिक एनर्जी अधिक होगी, ठीक है। तो क्या जाएगा इसका आंसर, फर्स्ट, सेवन का फर्स्ट। चलो आगे देखें क्वेश्चन नंबर एट क्या कह रहा है। क्वेश्चन नंबर एट देखिए, आपसे कह रहा है कि बॉल है, इसकी, इसको अपन ई एनर्जी से फेंका है, ई काइनेटिक एनर्जी से, तो किस पे एंगल फेंक रहे हैं, 45 डिग्री एंगल पे। आपसे कह रहा है हाईएस्ट पॉइंट पर जब ये अपनी सबसे उच्चतम स्थिति से गुजरेगी उस टाइम इसकी काइनेटिक एनर्जी क्या होगी। देखिए बच्चों, जब ये क्वेश्चन क्या है, प्रोजेक्टाइल मोशन का है, इससे आप किसी बॉडी को फेंक रहे हो, ठीक है। तो यहाँ से आपने इसको बॉडी को प्रोजेक्ट किया है, इसको प्रोजेक्ट करते टाइम, ठीक है, इसकी वेलोसिटी कितनी है, यू, आपने इसको थीटा एंगल से प्रोजेक्ट किया है, मतलब 45 डिग्री से आपने इसको फेंका है, ठीक है। तो हाईएस्ट पॉइंट से गुजर रहा होता है, इस पॉइंट पर जो इसकी वेलोसिटी होती है, क्या होती है इसकी velocity, u cos theta. Highest point पे इसकी वेलोसिटी u cos theta होती है, पढ़ा होगा आपने बचपन में, u cos theta highest point पे वेलोसिटी, ठीक है। अब यहाँ पे आप जानते हैं जो काइनेटिक एनर्जी होती है, काइनेटिक एनर्जी इक्वल टू क्या होता है, हाफ एम यू स्क्वायर, ठीक है, हाफ एम यू स्क्वायर या कहते हैं हाफ एम वी स्क्वायर होता है। तो kinetic energy is proportional to क्या बेटा, वी स्क्वायर है। Kinetic energy is proportional to V square. तो यहाँ से हम देखें ई डैश अपॉन ई करेंगे तो यहाँ से ई डैश वाले केस में एनर्जी कितनी है, you cos theta है। You cos theta मतलब u upon root two, ठीक है, क्योंकि कॉस 45 की वैल्यू क्या होती है, वन बाई रूट टू, ठीक है, स्क्वायर अपॉन में इनिशियल वेलोसिटी कितनी है, यू, तो यू स्क्वायर। तो यहाँ से इस यू स्क्वायर से तो यू स्क्वायर कट जाएगा, ठीक है, क्या आ गया वन बाई रूट टू का स्क्वायर मतलब वन बाई टू। तो energy E dash is equal to क्या हो जाएगा, ई बाई टू। तो कौन सा ऑप्शन नजर आ रहा है इसमें ई बाई टू है, कौन सा है, थर्ड। कौन सा बच्चों, थर्ड, और थर्ड आंसर आ जाएगा इसका, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं question number nine. Question number nine क्या कह रहा है, देखिए क्वेश्चन नंबर नाइन आपसे कह रहा है कि एक पार्टिकल है फाइव मीटर पर सेकंड वेलोसिटी से टुवर्ड्स ईस्ट जा रहा है, पूर्व दिशा में जा रहा है, और दस सेकंड बाद में ये उत्तर की ओर मुड़ जाता है, मतलब दस सेकंड के अंदर अंदर इसकी दिशा उत्तर की ओर जाती है, ठीक है, 5 मीटर पर सेकंड से नॉर्थ डायरेक्शन में। तो इस दौरान इसका क्या निकालना है, एवरेज एक्सेलरेशन, औसत त्वरण निकालना है। देखिए यहाँ पे अपन समझे इसमें किस तरह के आप देखिए ये बच्चों ये east west north and south, ये आपको पता ही है, ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ होते हैं, ठीक है। तो इसकी पहले वेलोसिटी किधर है, 5 मीटर पर सेकंड ईस्ट डायरेक्शन में, तो ईस्ट डायरेक्शन में देखें पहले इसकी वेलोसिटी ईस्ट डायरेक्शन में ये आपको दे रखी है, ठीक है। तो ये इसकी ईस्ट डायरेक्शन की वेलोसिटी पहले ये v1 है, v1, ठीक है। और फिर आपसे कहा कि 10 सेकंड बाद ही इसकी डायरेक्शन वेलोसिटी v2 इस तरफ हो गई है, v2 L लो, ये v2 हो गई है, v2 इस डायरेक्शन में। तो हमें क्या निकालना है, चेंज इन वेलोसिटी निकालनी है। तो change in velocity delta v vector निकालें पहले तो, delta v is equal to क्या होता है, v2 minus v1, v2 minus v1, दोनों में आप देख रहे हैं एंगल कितना है यहाँ पे 90 डिग्री, ठीक है। तो चेंज इन वेलोसिटी का अगर अपन निकालें मोमेंट मैग्नीट्यूड, इसका परिमाण निकालें, कितना आएगा परिमाण, एंगल 90 है दोनों में, तो रूट ऑफ दोनों की वैल्यू कितनी कितनी दे रखी है, इसकी भी वैल्यू आपको 5 दे रखी है और इसकी वैल्यू भी कितनी है 5, दोनों की वैल्यू 5 5 दे रखी है, तो रख देंगे 5 स्क्वायर प्लस 5 स्क्वायर कितना हो गया ये, ये हो गया 5 रूट टू। तो चेंज इन वेलोसिटी मतलब वेलोसिटी में परिवर्तन कितना हुआ 5 रूट टू, ठीक है। और यहाँ पे ए निकालें, ए ए is equal to क्या होता है, औसत त्वरण, ए एवरेज इक्वल टू होता है, ए एवरेज is equal to होता है चेंज इन वेलोसिटी, ठीक है, upon time, change in velocity upon time होता है। तो चेंज इन वेलोसिटी कितनी आ गई 5 रूट टू, तो आ गई 5 रूट टू। और टाइम कितना है बच्चों यहाँ पे, कितना टाइम लगा इसको, 10 सेकेंड, टाइम इसको लग रहा है 10 सेकेंड। तो यहाँ से 5 से 10 टू टाइम्स कट जाएगा, ये लो 2 टाइम्स काट दिया, फिर रूट टू से 2 कटेगा 1 अपॉन रूट टू टाइम्स, तो क्या आएगा रिजल्ट 1 बाई रूट टू, ठीक है। अब 1 बाई रूट टू किस ऑप्शन में, फर्स्ट ऑप्शन में, ठीक है, तो फर्स्ट ऑप्शन टिक कर देंगे। फिर भी डायरेक्शन आप देखना चाहें तो डायरेक्शन अपन समझ सकते हैं कि इसकी दिशा किधर है बच्चों, V2 two minus we one की दिशा में। तो पहले v1 का नेगेटिव ले लें, तो v1 का नेगेटिव लेंगे इस तरफ आएगा, v1 का नेगेटिव जिसे हम बोलेंगे माइनस we one vector, ठीक है। अब माइनस we one vector को किसके साथ ऐड करना है, v2 के साथ, तो इन दोनों को ऐड करके हम परिणामी निकालेंगे रिजल्टेंट। तो यहाँ पे रिजल्टेंट क्या आएगा देखिए इस तरह से, ये v2 और ये माइनस we one है, तो इसका रिजल्टेंट आएगा इस तरफ, इस डायरेक्शन में, मतलब नॉर्थ वेस्ट। तो नॉर्थ वेस्ट कौन सा आ गया ये फर्स्ट आंसर, तो इस फर्स्ट आंसर को अपन टिक कर सकते हैं, ठीक है। ये सॉल्व करते हैं इसको। चलो आगे देखें क्वेश्चन नंबर 10। क्वेश्चन नंबर 10 देखो ये रहा क्वेश्चन नंबर 10। आपसे कह रहा है कि एक 10 20 किलोग्राम का एक ऑब्जेक्ट है जो कि 100 मीटर के दौरान इसका वेग 20 से घटकर 5 रह जाता है, ठीक है। क्या निकालना है आपको, फोर्स निकालना है। तो पहले इसका एक काम करें, हम निकालते हैं इसका रिटार्डेशन, मंदन कितना लगेगा। हमें प्रारंभिक और अंतिम वेग दे रखा है, इनिशियल फाइनल वेलोसिटी दे रखी है। तो यहां से देखिए हम लगाएं गति की थर्ड समीकरण, थर्ड इक्वेशन ऑफ मोशन। क्या होती है थर्ड इक्वेशन ऑफ मोशन, देखिए थर्ड इक्वेशन ऑफ मोशन की बात करें, v square is equal to u square plus two s, सुना ही होगा आपने बचपन में इस इक्वेशन के बारे में, सुना क्या पढ़ा ही है आपने, 11th Class का एग्जाम दे रहे हैं। तो देखो फाइनल वेलोसिटी कितनी है 5, तो ये 5 स्क्वायर, इनिशियल कितनी है 10 स्क्वायर, ठीक है, 10 थोड़ा ना है 20 है, इसको 20 रखना है, ठीक है, ये 20 है, 20 square plus two A S, S कितना रखा है 100 मीटर, ये 100 दिया हुआ है, ठीक है 100। अब यहां से ए निकालेंगे तो ए is equal to कितना हो जाएगा, ए is equal to यहां से निकालोगे तो 25 माइनस कितना है 400 और डिवाइड बाय करेंगे और इधर जाके माइनस में आएगा, ये कितना जाएगा ये 200, ठीक है 200। तो यहां से इसको सॉल्व करने पे ये जो वैल्यू बन रही है 25 माइनस फोर हंड्रेड अपॉन 200, तो यहां से कितना बन गया देखो ये 375 आ रहा है ऊपर, ठीक है, डिवाइड बाय, ठीक है 375 डिवाइड बाय 200, ये तो आपने क्या निकाल लिया, वैल्यू ऑफ ए निकाल ली। अब हमसे पूछा है फोर्स। अब देखिए बेटा फोर्स क्या होता है, F is equal to M A होता है ना, force F is equal to M A. अच्छा माइनस आएगा, माइनस लगाना, माइनस, ये माइनस में अगर सेपरेट करेंगे तो एम, एम कितना देगा यहाँ पे 20 किलोग्राम, तो 20 into minus three seventy five upon two hundred है, ठीक है। तो यहां से देखिए ये 20 से 20 कट जाएगा, क्या बचेगा नीचे 10 बचेगा, और 10 का इसमें डिवाइड कर दें तो माइनस थ्री पॉइंट सेवन फाइव, ठीक है, थर्ड आंसर। ओके चलो आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 11 पे आते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर 11 आपसे क्या कह रहा है, देखिए क्वेश्चन 11 आपसे कह रहा है कि एम मास का एक ब्लॉक है, ठीक है, ये घर्षण रहित क्षैतिज सतह पे विराम अवस्था में, ठीक है। देखो ये से इस तरह से एम मास का एक ब्लॉक दे रखा है, ये एम मास का ब्लॉक है जो कि क्षैतिज अवस्था में स्थिर अवस्था में, ठीक है। एम बाई थ्री की एक रस्सी है येलो, ये एक रस्सी बना दी एम बाई थ्री की, ठीक है, एम बाई थ्री इसका मास है, इसको हम यहां से इधर से खींच रहे हैं इस तरफ, एफ फोर्स लगा के खींच रहे हैं, ठीक है। तो आपसे कह रहा है इसके मध्य बिंदु पे तनाव निकालना है, इस बिंदु पे निकालना है टी, इस बिंदु पर, इस बिंदु पे हमें क्या निकालना है, टेंशन फोर्स निकालना है टी, तनाव बल निकालना है इस बिंदु पर टी निकालना है। तो एक काम करें, इसको हम यूं सोचते हैं ये एम बाई थ्री है, ठीक है, तो एम बाई थ्री है, तो यहाँ पे आप देखिए इसके अंदर एम बाई थ्री में इसका मास एम बाई सिक्स और इसका मास भी क्या होगा एम बाई सिक्स, क्योंकि मध्य बिंदु पे निकालना है इस पे, इस पॉइंट पे, तो इसको दो टुकड़े कर दिए मैंने M by six, M by six के ऊपर। अब इस एम बाई सिक्स और इस एम को एक साथ अगर अपन लिखें तो M plus M by six कितना हो गया सेवन एम बाई सिक्स। तो मैं इसको पूरे को एक ब्लॉक मान लेता हूं सेवन एम बाई सिक्स टोटल, इसको मैंने एक ब्लॉक मान लिया सेवन एम बाई सिक्स, ठीक है। और इसके आगे ये वाला पार्ट, इसका मास कितना है एम बाई सिक्स है, ये एम बाई सिक्स, ठीक है। हम इस पे लगा रहे हैं फोर्स, तो हमें यहाँ पे टेंशन फोर्स का निकालना है इस पॉइंट पे, इस पॉइंट पर हमें यहाँ पे टेंशन फोर्स फाइंड करना है, इस जगह टेंशन फोर्स, इस जगह ये टी निकालना है इस पॉइंट पे टेंशन फोर्स, इस जगह में टेंशन फोर्स टी फाइंड करना है, इस जगह यहाँ पे टी निकालना है टेंशन फोर्स। तो देखिए अब यहाँ पे इस टेंशन फोर्स की फाइंड करनी है और इस एफ की वजह से इसमें इस तरफ क्या होगा, त्वरण एक्सेलरेशन ए, ठीक है। तो पहले ए निकालें, तो यहाँ से पहले ए निकालते हैं। चलो ए कितना आएगा, ए is equal to क्या होता है, total force upon total mass, ठीक है, F upon total mass, M total. तो यहाँ से एफ अपॉन टोटल मास कितना है यहाँ पे, seven M by six plus M by six करें कितना हो गया, eight M by six, total mass eight M by six, उसलिए दोनों को ऐड कर लो, एट एम बाई सिक्स, ठीक है। तो यहाँ से ऊपर चला गया ये सिक्स एफ अपॉन क्या हो गया, एट एम, ये अपन ने निकाल लिया ए का मान। अब यहाँ पे देखिए इस बॉडी का अगर अपन फ्री बॉडी डायग्राम सोचें तो इस बॉडी पे कौन सा फोर्स लग रहा है, टी, जो कि इसको आगे मूव करा रहा है, ठीक है। तो इस बॉडी के लिए अगर अपन देखें एफ नेट, क्लियर, मैं किससे बात कर रहा हूं, सेवन एम बाई सिक्स पे, ठीक है, सेवन एम बाई सिक्स की बात कर रहे हैं इस बॉडी पर। हम देखें एफ नेट का मान, एफ नेट क्या लग रहा है, केवल और केवल इस पे टी लग रहा है और कोई फोर्स लग रहा है, केवल टी लग रहा है जो कि इसको मूव करा रहा है। अब एफ नेट होता है मास इंटू एक्सेलरेशन, ठीक है, द्रव्यमान इंटू त्वरण। तो द्रव्यमान कितना है इसका, seven M by six into इसका जो एक्सेलरेशन है कितना है, six F by M, six F by M इसका एक्सेलरेशन है। ये लोग दिया मैंने एफ नेट का मान, मास इंटू एक्सेलरेशन, द्रव्यमान इंटू त्वरण, ये रख दिया मैंने, मास ये रहा और एक्सेलरेशन ये रहा, is equal to T, बस आ गया आंसर। तो यहां से देखिए सिक्स से सिक्स कट जाएगा, एम से एम कट जाएगा, ठीक है। अच्छा एट तो रखा ही नहीं, एट भी आएगा ना यहाँ पे, एट है ये, एट, तो कितना हो गया टी का मान, सेवन बाई एट एफ, ठीक है। तो टी is equal to ये हो जाएगा सेवन एफ बाई एट, तो कौन सा ऑप्शन है, सेवन एफ बाई एट, चौथा ऑप्शन, तो इसका आंसर आएगा फोर्थ, ठीक है। तो ऐसा अपन फोर्थ आंसर टिक कर सकते हैं, क्लियर। चलो आगे बढ़ते हैं, question number twelve, question number twelve ये रहा आपकी स्क्रीन पर। देखिए क्या कह रहा है आपसे, 250 ग्राम की एक बॉल है, ठीक है, बेट पे आती है, जैसे बॉल आ रही है बेट पर, आपने इसको शॉट मारा तो उसकी डायरेक्शन चेंज होगी। पहले बॉल इधर आ रही थी, ठीक है, पहले बॉल इधर आ रही थी, फिर आपने इसको ये शॉट मारा, अब बॉल इधर जा रही है, ठीक है। तो क्या मतलब है कि यहाँ पे बॉल की डायरेक्शन जस्ट अपोजिट हो गई है और हमें क्या निकालना है, आरोपित बल, फोर्स निकालना है। तो फोर्स कैसे निकालते हैं, change in momentum upon time taken से, ठीक है, संवेग में परिवर्तन बटा लगा समय। तो पहले बच्चों यहाँ पे एमवी था, फिर उसकी डायरेक्शन अपोजिट हो गई, क्या बन गया, माइनस एमवी, क्योंकि संवेग एक सदिश राशि है, मोमेंटम एक वेक्टर क्वांटिटी है, ठीक है। पहले आ रही थी बॉल, अब जा रही है, तो उसका मोमेंटम अपोजिट हो गया है, नेगेटिव हो गया है, तो चेंज कितना हो जाएगा, टू एम वी, ठीक है। तो परिवर्तन कितना हो गया, टू एम वी हो गया, और डिवाइड बाय यहाँ पे जो टाइम लग रहा है, टाइम की इंफॉर्मेशन दे रखी है आपको, ठीक है। तो यहाँ से रख दें टू एम, एम का मान कितना दिया है, 250 ग्राम, मतलब 0.25 किलोग्राम, एंड वेलोसिटी हमें दे रखी कितनी, 10, और डिवाइड बाय टाइम, टाइम कितना है 0.001, मतलब टेन पावर माइनस टू है टाइम।
तो यहाँ रख देंगे तो कितना बन जाएगा ये 500 न्यूटन। सॉल्व कर लो उसको, यह आ जाएगा 500 न्यूटन। क्लियर? तो ऐसे अपन इसको सॉल्व कर सकते हैं। चलो अब आगे आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो क्या है नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 13। देखिए क्वेश्चन नंबर 13 क्या बोल रहा है आपसे, आपसे रहा कि इस तरह से एक पेंडुलम को हम आगे किसी पात्र में त्वरित, मतलब ट्रेन के अंदर ये पेंडुलम है और ट्रेन को आगे हम त्वरित गति करा रहे हैं, ठीक है। तो इस केस में इक्विलिब्रियम पोजीशन पे साम्य अवस्था में इसमें एंगल थीटा का मान क्या होगा। तो देखिए साम्य अवस्था में एंगल क्या होगा, यहाँ से देखें इस पे कौन कौन से फोर्स लगेंगे इसके सापेक्ष, एक तो एमजी लगेगा नीचे की तरफ, ठीक है, और इस पे एक सूडो फोर्स लगेगा बैक साइड में। सूडो फोर्स किसके सापेक्ष बात कर रहा हूं मैं, इस बॉडी के रेस्पेक्ट में, ठीक है, इस ट्रेन के रेस्पेक्ट में ये सूडो फोर्स अपन ने शो कर दिया एम ए, ठीक है, सूडो फोर्स। और यहाँ पे इसमें देखिए ये टेंशन फोर्स आएगा इस डायरेक्शन में, स्ट्रिंग में टेंशन फोर्स। क्लियर। अब यहाँ पे इस टी के अगर अपन कंपोनेंट करेंगे, इस टी के कंपोनेंट करेंगे तो कैसे आएंगे कंपोनेंट, समझे बच्चों यहाँ पे इसके अंदर कंपोनेंट के बारे में, ये एंगल मतलब यहाँ पे देखो ये टी अपन ने शो कर रखा है टी, ठीक है, ये टी शो कर रखा है। अब यहाँ पे इसके अगर हमें करने हैं कंपोनेंट्स तो कैसे करेंगे कंपोनेंट, देखो यहाँ पे टी एक्ट हो रहा है इस डायरेक्शन में। अब इस टी के कंपोनेंट करें, ये टी टेंशन फोर्स है, ये एंगल थीटा है, तो यहाँ से इधर से ये एंगल थीटा आएगा, इधर वाला एंगल, ये एंगल थीटा आएगा, तो इधर कितना आ गया ये T cos theta, T cos theta, इधर आ जाएगा ये टी साइन थीटा। तो देखिए टी साइन थीटा किसको बैलेंस कर रहा है, एम ए को। T sine theta M A को बैलेंस कर रहा है, T sine theta is equal to M A and T cos theta balance कर रहा है किसको, एम जी को। T cos theta M G को बैलेंस कर रहा है। अब दोनों इक्वेशन को आपको डिवाइड करना है, दोनों डिवाइड कर दिया, दोनों को डिवाइड करेंगे तो डिवाइड करने पे क्या होगा, ये लो टी से टी कट गया, साइन अपॉन कॉस होता है टेन थीटा, तो tan theta is equal to क्या आया, ए अपॉन जी। तो हमें थीटा निकालना है, तो थीटा is equal to आ जाएगा tan inverse A upon G, तो आंसर आ जाएगा tan inverse A upon G, ठीक है। चलो आगे आए क्वेश्चन नंबर 14, क्या है क्वेश्चन नंबर 14, पढ़िए क्या कह रहा है आपसे। यहाँ पे 4 केजी बॉडी का हमें क्या निकालना है, एक्सेलरेशन, ठीक है। रफ सरफेस है, सबके कोफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन दे रखे हैं आपको, घर्षण गुणांक दे रखे हैं, ठीक है। तो बच्चों सबसे पहले अपन देखें इस पे जो लिमिटिंग फ्रिक्शन लगेगा, सब पे बैक साइड में लगेगा लिमिटिंग फ्रिक्शन, ठीक है। देखते हैं उस लिमिटिंग फ्रिक्शन की वैल्यू क्या होती है, मतलब सीमांत घर्षण क्या आता है, पहले सबका सीमांत घर्षण निकालते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे ताकि पता चले कि पिंड गति कर पाएगा या नहीं कर पाएगा, ये तो पता चले पहले। तो यहाँ से अगर अपन देखें नेट सीमांत घर्षण पढ़े एफ एल, ठीक है, नेट एफ एल देख रहे हैं कितना लग रहा है नेट एफ एल, ठीक है, F L one plus F L two plus F L three, ठीक है। नेट एफ एल अपन निकालें तीनों का सम करके, F L one, F L two, F L three. तो यहाँ से क्या आएगी वैल्यू, लिमिटिंग फ्रिक्शन क्या होता है, क्या होता है बच्चों, mu into N. Limiting friction की वैल्यू होती है म्यू इंटू एन। तो यहाँ से म्यू इंटू एन करेंगे इसका, इसका म्यू इंटू एन करेंगे, इसका म्यू इंटू एन करेंगे, ठीक है। तो चलो खैर म्यू तो सबका सेम है, तो म्यू मैंने यहाँ पे कॉमन ले लिया, सब में से कॉमन ले लिया, ठीक है। N one plus N two plus N three, तो इसका एन वन कितना आएगा सिक्स जी, इसका एन टू कितना आएगा फोर जी, इसका एन थ्री कितना आएगा, टू जी, ये लो सबका ऐड कर दिया तो कितना हो गया यहाँ पे six and four ten, ten and two twelve, मतलब ट्वेल्व जी, ठीक है, बारह जी लगेगा, ठीक है, जी का मान दस रख दो, दस को पॉइंट दो से गुणा करेंगे दो आएगा, तो बारह इंटू दो, ठीक है, ट्वेल्व इंटू टू कितना हो गया ट्वेंटी फोर, तो आ गया ट्वेंटी फोर न्यूटन। मतलब इसमें नेट लिमिटिंग फ्रिक्शन की वैल्यू कितनी है ट्वेंटी फोर न्यूटन। मतलब इस गति, इस बॉडी में, इस सिस्टम में, इस निकाय में गति प्रारंभ करने के लिए कम से कम कितना फोर्स लगाना पड़ेगा ट्वेंटी फोर न्यूटन, जबकि आप केवल कितना लगा रहे हो ट्वेंटी न्यूटन, तो मोशन स्टार्ट ही नहीं होगा। आप लिमिटिंग फ्रिक्शन से कम फोर्स लगा रहे हो, बॉडी मोशन स्टार्ट ही नहीं कर पाएगी, इसलिए इसका एक्सेलरेशन क्या आएगा जीरो, शून्य आएगा इसका, ठीक है। चलो अब देखें आगे नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन देखिए आपसे कह रहा है कि एक मैन है, इसका वेट कितना है डब्ल्यू, ठीक है, ये एक लिफ्ट में खड़ा है, ठीक है। अब लिफ्ट को अगर ऊपर की तरफ एक्सेलरेट किया जाए तो इसका वेट क्या होगा, मतलब नेट वेट का मान क्या होगा, ये हमें निकालना है, ठीक है। तो इसका आभासी भार ज्ञात करना है, वस्तु इस व्यक्ति का वास्तविक भार डब्ल्यू दे रखा है और हमें इसका अपरेंट वेट निकालना है क्या होगा, ठीक है। तो यहां से देखें अपरेंट वेट की वैल्यू क्या होगी, यहाँ पे लिफ्ट किधर जा रही है ऊपर की तरफ, तो अंदर पर्सन पे सूडो फोर्स का लग गया नीचे की तरफ, ठीक है। तो यहाँ से W is equal to या W dash की बात करें तो W dash is equal to क्या जाएगा, यहाँ पे mg तो लग ही रहा है नीचे और साथ में सूडो फोर्स भी नीचे लगेगा, क्योंकि हम देख रहे हैं यहाँ पे जो लिफ्ट है ये लिफ्ट किधर जा रही है ऊपर की ओर त्वरित गति कर रही है, तो अंदर जो ये पर्सन है इस पर्सन का जो mg है, mg नीचे लगता ही लगता है और साथ में सूडो फोर्स भी कहाँ लग रहा है नीचे की तरफ लग रहा है। तो यहाँ पे इसका जो नेट वेट हो गया, मतलब नेट नॉर्मल रिएक्शन, इसी को नेट वेट बोलते हैं, नॉर्मल रिएक्शन को ही, ठीक है। मतलब n is equal to W dash या n बोल दो एक ही बात है, ठीक है। तो इसका नेट नॉर्मल रिएक्शन मतलब नेट इसका आभासी भार ये हो जाएगा, और यहाँ पे mg इसमें से कॉमन निकाल लें तो क्या हो जाएगा वन plus A upon G हो जाएगा, ठीक है। और इस mg को अपन रख दें वास्तविक भार W, तो क्या हो गया ये आंसर, कौन सा ऑप्शन दिख रहा है आपको बताइए, कौन सा आ गया ये फर्स्ट, W bracket में वन plus A upon G, ये इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलो आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन। देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन ये रहा, आपसे दो स्प्रिंग्स हैं ए एंड बी, इसके चारों सिरों पे अपन सेम फोर्स खींच रहे हैं। ए में संचित ऊर्जा ई है तो बी में संचित ऊर्जा क्या होगी, स्टोर्ड एनर्जी। तो देखिए एनर्जी का फॉर्मूला क्या होता है, E is equal to half K X square होता है, ठीक है। इस पे हम फोर्स सेम लगा रहे हैं तो उसको फोर्स के रूप में चेंज करें तो एक काम करते हैं ऊपर नीचे के से मल्टीप्लाई कर दें, ऊपर नीचे के से मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये बन जाएगा ये, तो ऊपर के स्क्वायर एक्स स्क्वायर क्या बन गया एफ स्क्वायर, क्योंकि आप जानते हो स्प्रिंग फोर्स का मान के एक्स होता है, तो इसलिए ऊपर लिख दिया मैंने एफ स्क्वायर। तो अब यहां से ई प्रोपोर्शनल टू क्या है वन अपॉन के, क्यों, क्योंकि एफ का मान आपको सेम दे रखा है, एफ सेम दे रखा है तो ई समानुपाती वन अपॉन के हो गया, ठीक है। अब यहाँ पे हमसे कह रहा है कि इसमें के ए का मान के बी है, या कह दें के बी का मान कितना है के ए बटा दो, के बी का मान के ए बटा दो है, इसलिए एनर्जी का मान दुगना होगा, ठीक है, टू, क्योंकि व्युत्क्रमानुपाती है ना, बी वाली के की वैल्यू क्या है, के बी का मान के ए बटा दो आ रहा है, तो इसलिए एनर्जी ई बी का मान क्या आएगा, ट्वाइस ऑफ ई, दुगना आ जाएगा, क्योंकि व्युत्क्रमानुपाती संबंध है, ठीक है। चलो अब आगे देखें क्वेश्चन नंबर 17, ठीक है, 17 क्या कह रहा है, देखिए आपसे आपसे कह रहा है कि एक पर्सन दीवार पे फोर्स लगा रहा है परंतु उसको डिस्प्लेस नहीं कर पा रहा, इसका मतलब उसका वर्क डन कितना होगा, जीरो, क्योंकि डिस्प्लेसमेंट जीरो है तो वर्क डन जीरो होगा, उसने कोई कार्य नहीं किया, नो वर्क एट ऑल, ठीक है। चलो आगे देखते हैं इसके अंदर next question, question number 18। Question number 18 में क्या बताया गया है, ये फोर्स दे रखा है और आपसे कह रहा है 4 सेकंड में इसका डिस्प्लेसमेंट इतना है, ठीक है, हमें क्या निकालनी है, पावर निकालनी है, शक्ति निकालनी है। आपने पढ़ा होगा शक्ति की परिभाषा क्या होती है, क्या होती है power, rate of doing work, ठीक है, कार्य करने की दर को हम शक्ति बोलते हैं। तो शक्ति P बराबर W upon T, क्या होती है बच्चों, P बराबर W upon T, कार्य करने की दर को शक्ति बोलते हैं, rate of doing work is called power, ठीक है। अब वर्क डन कैसे निकालेंगे, फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट से, F vector dot displacement vector, ठीक है, अपॉन टी। तो यहाँ पे ये रहा एफ, ये रहा डिस्प्लेसमेंट, डॉट प्रोडक्ट करना है, क्या करना है, डॉट प्रोडक्ट। कैसे करते हैं डॉट प्रोडक्ट, आई को आई से, जे को जे से, के को के से करिए तो थ्री टू जा सिक्स, ठीक है, फिर यहाँ मल्टीप्लाई करेंगे ट्वेल्व, फिर यहाँ मल्टीप्लाई करेंगे ट्वेंटी, डिवाइड बाय टाइम कितना दे रखा है फोर सेकेंड, ठीक है, फोर सेकेंड, ऊपर कितना हो गया thirty eight, divide by four करिए, थर्टी एट डिवाइड बाय फोर करने पर क्या बन जाएगा नाइन पॉइंट फाइव वॉट, ओके सही है, नाइन पॉइंट फाइव वॉट आएगा, तो ये अपन टिक कर देंगे। क्लियर, आप जानते हैं शक्ति के लिए अपन क्या लगाते हैं, वॉट लगाते हैं, शक्ति की यूनिट क्या होती है, वॉट होती है। चलो आगे आए क्वेश्चन नंबर 18 पे। क्वेश्चन नंबर 18 ये रहा आपकी स्क्रीन पर, क्या बोला जा रहा है देखिए बच्चों इस क्वेश्चन को पढ़ें। आपसे कह रहा है कि angular speed of second hand in a mechanical watch is, जो आप घड़ी यूज करते हैं, ठीक है, उस घड़ी में जो इसकी सेकंड हैंड होती है, मतलब सेकंड वाली सुई होती है, उसकी कोणीय चाल बतानी है, ठीक है, कोणीय वेग बताना है omega, omega is equal to क्या होता है, थीटा अपॉन टी, ठीक है। तो हम जानते हैं बच्चों इस सुई को पूरा एक चक्कर लगाने में, कौन सी सुई को, सेकंड वाली सुई को पूरा एक चक्कर लगाने में कितना टाइम लगता है, पूरा एक चक्कर लगाने में टाइम लगता है पूरा इसको 60 सेकंड, ठीक है। तो यहाँ पे एंगल कितना घुमा है, पूरा एक चक्कर लगाया, एंगल कितना घुमा, 2 pi radian, angle displacement, angular displacement है 2 पाई रेडियन, कितना है 2 पाई रेडियन, ठीक है। और इसको टाइम कितना लग रहा है, 60 सेकंड, टाइम 60 सेकंड लग रहा है, तो काट दो, कितना हो गया pi by thirty radian per second, ठीक है, क्या हो गया pi by thirty radian per second, हुआ नहीं हुआ। चलो आगे बढ़ते हैं, देखिए आगे क्वेश्चन नंबर 20, ये रहा क्वेश्चन 20 आपकी स्क्रीन पर, क्या बोल रहा है, एक सिंपल पेंडुलम है, ठीक है, oscillating in the absence of damping, मतलब यहाँ पे कोई डैम्पिंग फोर्स नहीं लग रहा, कोई अवमंदन बल नहीं लग रहा, आराम से ऑक्सीलेशन हो रहा है, ठीक है, आराम से पेंडुलम ऑक्सीलेट हो रहा है। आपसे कह रहा है कि कि जो स्थिति आपको दिखा रखी है इस पर, इस केस में इसका एक्सलेशन त्वरण की दिशा क्या होगी, ये आपको बतानी है एक्सेलरेशन की दिशा। तो देखिए यहाँ पे इसमें एक्सेलरेशन की दिशा कैसे निकालेंगे, यहाँ पे पिंड ऊपर से नीचे आ रहा है, बॉडी ऊपर से नीचे आ रही है, तो नीचे आने के टाइम पर इसमें एक mg का जो कंपोनेंट होता है mg sin theta, वो नीचे लगेगा। मतलब सीधी सी बात है, एक जो फोर्स लगेगा यहाँ पे जो नीचे लेके आएगा वो कहाँ आएगा, इसका स्पर्श रेखी दिशा में, इस दिशा में, इस दिशा में लगेगा एक त्वरण जो कि इसको नीचे लेके आ रहा है, इसकी चाल बढ़ा रहा है, नीचे आने पे चाल बढ़ेगी, इसका मतलब इसमें एक स्पर्श रेखी दिशा में त्वरण लगेगा, टेंजेंशियल एक्सेलरेशन, जिसकी डायरेक्शन क्या होगी इस तरफ। और दूसरा बच्चों ये सर्कुलर मोशन कर रहा है तो इसमें एक सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन भी होगा, तो इस तरफ इसमें होगा एक सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन, इस तरह से ये एसी और ये एटी, टेंजेंशियल एक्सेलरेशन और सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन, अभिकेंद्रित त्वरण और स्पर्श रेखी त्वरण। अब इन दोनों का परिणामी कहाँ आएगा, बीच में, इस तरह से दो एंगल, दो सदिश एक साथ लग रहे हैं, कौन सा, एक एटी और एक एसी, तो इसलिए परिणामी सदिश ये बनेगा इस तरह से, तो इसलिए इसका आंसर आ जाएगा थर्ड। क्लियर। चलो अब देखते हैं आगे इसके अंदर 20 के बाद क्वेश्चन नंबर 21, ये रहा 21, देखो पढ़ो क्या कह रहा है आपसे, कह रहा है कि इसमें अभिलंब प्रतिक्रिया एन ए और एन बी ए, ए और बी पॉइंट पे किसका मान ज्यादा होगा किसका मान कम होगा, ये हमें निकालना है। तो देखिए यहाँ बच्चों, यहाँ पे इसमें इस बॉडी पर mg force का लग गया नीचे की ओर, mg force लग गया नीचे की ओर, ठीक है, और ये इस तरह से ये सर्कुलर पाथ पे घूम रही है, इस तरह से ये सर्कुलर पाथ है इसका, ठीक है, ये इसका सर्कुलर पाथ, ये इसका रेडियस हम देख रहे हैं आर है, इसकी रेडियस आर ए, ठीक है, ये इसकी रेडियस है आर ए, क्लियर। और जो यहाँ पे इसमें देखो जो इस तरह से मूव कर रही है, इसमें यहाँ पे नॉर्मल रिएक्शन एक्ट होगा इस डायरेक्शन में एन ए, एन ए इस तरह से एक्ट होगा और सर्कुलर मोशन कर रही है इस तरह से, तो हम जानते हैं कुछ ना कुछ इसमें टेंजेंशियल सॉरी सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन या कहते हैं सेंट्रीपिटल फोर्स लग रहा होगा, अभिकेंद्रीय बल। अभिकेंद्रीय बल किसे कहते हैं, सेंट्रीपिटल फोर्स किसे कहते हैं, नेट फोर्स टुवर्ड सेंटर, केंद्र की ओर लगने वाला परिणामी बल ही अभिकेंद्रीय बल कहलाता है। Net force toward centre is called centripetal force. तो इस पे नेट फोर्स लग गया टुवर्ड सेंटर, मतलब नीचे की तरफ, मतलब बड़ा कौन है, एमजी, ठीक है। या चलो उसको यूं भी समझ सकते हैं, इस पे ऊपर से गुजर रहा है तो उस पे सूडो बल का लग गया ऊपर की ओर, इसे बोलते हैं अपकेंद्रीय बल, ऐसे भी निकाल सकते हैं। चलो अपकेंद्रीय बल से निकाल लेते हैं, उससे भी निकल जाएगा। अपकेंद्रीय बल आएगा इस तरफ, इस दिशा में, इस दिशा में, जिसे बोलेंगे एम वी स्क्वायर बटा आर ए, ठीक है। तो यहाँ पे देखो इन दोनों की बैलेंस कंडीशन में अपन समझे तो N A plus N A plus M V square upon R A is equal to क्या जाएगा, एम जी, ठीक है। तो यहाँ से एन ए की वैल्यू क्या हो गई, M G minus M V square upon R A. Same ऐसे ही उधर से बी का निकालेंगे, बी के अंदर भी यही आकृति है, ठीक है। तो यहाँ से एन बी का मान निकाल लेंगे, N B is equal to M G minus M V square upon R B, अब यहाँ पे देखने वाली बात है कि जो रेडियस है, ये वाली रेडियस तो है, लेकिन ये वाली रेडियस छोटी है। देखो छोटा सर्किल बनेगा, मतलब इसकी जो रेडियस आएगी आर बी, इसकी रेडियस छोटी आएगी। तो छोटी रेडियस देखिए, रेडियस अगर छोटी है बी वाले की, रेडियस छोटी है, ठीक है, और छोटी चीज से भाग देंगे तो ये वाला अमाउंट बड़ा आएगा। आर बी का मान स्मॉल है, स्मॉल नंबर से डिवाइड करते हैं, ये वाला अमाउंट बड़ा आएगा। अब बड़ा आएगा तो इसमें से बड़ी चीज को माइनस करेंगे तो ये चीज छोटी जाएगी, एन बी का मान छोटा आएगा, तो कौन सा आंसर आ गया, सेकंड। ठीक है, तो यहां से आ जाएगा सेकंड आंसर, ऐसा अपन टिक कर सकते हैं। चलो क्वेश्चन नंबर 22 देखें। क्वेश्चन नंबर 22 देखिए क्या कह रहा है आपसे, कह रहा है कि विराम अवस्था में वन केजी पिंड है, वन केजी ऑब्जेक्ट है, ये थ्री पार्ट्स में विस्फोट हो रहा है, जिसके मासेस एक अनुपात एक अनुपात तीन में है। समान द्रव्यमान के दो टुकड़े एक दूसरे के लंबवत जा रहे हैं 18 के वेग से, तो भारी टुकड़े की चाल क्या होगी ये आपको बतानी है। तो चलो देखिए यहाँ पे एक किलोग्राम को एक अनुपात एक अनुपात तीन में डिवाइड करें तो यहाँ से द्रव्यमान आएंगे कितने कितने आएंगे, ये आएंगे 200 ग्राम, ठीक है, 200 ग्राम एंड 600 ग्राम। देखिए ये बनेंगे 200, 200 एंड 600 ग्राम, क्योंकि इनका रेशो 1 रेशो 1 रेशो 3 बन जाता है। ठीक है, इस तरह से। अब आपसे कह रहा है कि इनमें से समान द्रव्यमान के दो टुकड़े एक दूसरे के लंबवत जा रहे हैं, ठीक है, तो यहाँ पे तीसरे टुकड़े की चाल बतानी है। तो देखो यहां से हम जानते हैं नेट संवेग का मान क्या रहेगा, नियत, परिणामी संवेग कांस्टेंट रहेगा, नेट मोमेंटम। तो P3 vector की जो वैल्यू आएगी, मतलब ये समझें P1 vector plus P2 vector plus P3 vector की वैल्यू क्या रहेगी, जीरो, क्योंकि प्रारंभ में बम स्थिरता, संवेग की तरह जीरो मोमेंटम, तो बाद में भी नेट जीरो रहेगा। तो यहां से P3 की वैल्यू निकालें तो जाएगी minus of P1 vector plus P2 vector. अब देखिए ये दोनों आपस में लंबवत जा रहे हैं तो उसका परिमाण क्या हो जाएगा, P3 is equal to, क्योंकि दोनों परस्पर लंबवत गति कर रहे हैं, 90 डिग्री एंगल मूव कर रहे हैं, तो root of P1 square plus P2 square बनेगा, क्योंकि P1 P2 परस्पर लंबवत हैं, दोनों एक दूसरे के परपेंडिकुलर हैं। ठीक है, तो P3 को रख दें मास इंटू वेलोसिटी, इसका मास कितना है 600 ग्राम, मतलब 0.6 है, 0.6 किलोग्राम, और इसकी वेलोसिटी हमें निकालनी है V3 बराबर root of P1 square plus P2 square करेंगे, तो P1 square plus P2 square कर दिए, तो P1 square, P1 की वैल्यू कितनी है m into M one into V one, दोनों के वेलोसिटी 18 दे रखी है, मास रहा, तो 0.2 इंटू इसकी वेलोसिटी कितनी है 18 स्क्वायर कर देंगे, फिर 0.2 इंटू 18 स्क्वायर, ठीक है, तो क्या बन गया ये is equal to root two times of root two times of zero point two into eighteen, ठीक है, ये पॉइंट सिक्स we three, तो बस यहाँ से आप निकाल लो उसको। तो यहाँ से देखिए ये तो कट जाएगा थ्री टाइम्स, ठीक है, ये कट जाएगा सिक्स टाइम्स, तो यहाँ से v three is equal to क्या हो गया, क्या गया v three, six root two. कौन सा ऑप्शन है सिक्स रूट टू, सेकंड। तो सेकंड आंसर आप टिक कर सकते हैं six root two metre per second, ठीक है। तो देखो ये अपने क्वेश्चन ट्वेंटी टू सोल्व किया। तो देखिए अब बच्चों आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखो नेक्स्ट क्वेश्चन ये आपकी स्क्रीन पर, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री। देखिए एक मीनार से एक वस्तु को अपन गिरा रहे हैं, ठीक है, और बीच में ये दो टुकड़ों में टूट जाती है, तो आपसे कह रहा है कि इनमें से कौन सी पॉसिबिलिटी पॉसिबल नहीं है, ये आपको बताना है। तो देखिए ये चार ऑप्शन है। यहाँ बच्चों किसी ऑब्जेक्ट आप गिरा रहे हो, ऊपर से नीचे गिरा रहे हो, तो नीचे गिराने पे मान लो बच्चों ये ऑब्जेक्ट इस तरह से टूटा टू पार्ट्स में, इस तरह से बिल्कुल टूट सकता है, इस तरह टूटेगा टू पार्ट्स में, तो यहाँ पे इस तरह टूटेगा टू पार्ट्स में, तो इनको इस तरह से मोमेंटम मिलेंगे दोनों को इस डायरेक्शन में, ठीक है, एक को इधर एक को इधर, तो ये बॉडी इस तरह पैराबोलिक पथ को ट्रेस करती नीचे आएगी, ये भी पैराबोलिक पथ को ट्रेस करती नीचे आएगी, मतलब each part will follow parabolic path, बिल्कुल ये पॉसिबल है, ठीक है। आपसे कह रहा है कि फिर थर्ड ऑप्शन देखें, दोनों टुकड़े एक ऊर्ध्वाधर रेखा के अनुसार चलेंगे, बिल्कुल यही पॉसिबल है। कैसे, अगर मान लो इस तरह से ये बॉडी टू पार्ट्स में ब्रेक होती है इस तरह से, ठीक है, तो यहाँ पे इसको ऊपर की तरफ मिलता मोमेंटम, इसको नीचे की तरफ, तो इस तरह से ये भी सीधे पाथ पे आएगी, ये भी सीधे पाथ पे, बिल्कुल ये भी पॉसिबल है। फिर आपसे कह रहा है कि इसी में एक टुकड़ा दूसरे की अपेक्षा जल्दी पहुंच जाएगा, बिल्कुल सही बात है बेटा, ये वाला नीचे ग्राउंड पे जल्दी पहुंच जाएगा, ये ऊपर जाके आएगा लेट, तो इसको आने में टाइम लगेगा ज्यादा, तो ये जल्दी पहुंच गया, तो फोर्थ ही पॉसिबल है। ये पॉसिबल नहीं है कि केवल एक टुकड़ा परवलय पे गति करेगा, ये पॉसिबल नहीं है। दोनों पैराबोलिक पे गति करेंगे या दोनों स्ट्रेट लाइन पे गति करेंगे, वर्टिकल लाइन पे, ठीक है, तो एक टुकड़ा परवलय पे चले ऐसा पॉसिबल नहीं है, तो ये आंसर आ जाएगा इसका, ठीक है। फिर आगे देखिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर क्या कह रहा है ट्वेंटी फोर, देखिए तो दोस्तों एच वन ऊंचाई से अपन किसी ऑब्जेक्ट गिरा रहे हैं, आपसे ग्राउंड से टकरा कर ये उछल रहा है केवल कितनी एच टू ऊंचाई तक, मतलब इस तरह से यहां से आपने इसको एच वन ऊंचाई से गिराया, ठीक है, यहां से उछल के केवल यहीं तक गिर पहुंच रहा है इस जगह तक, ये एच टू ये एच वन। तो बच्चों इस तरह से अगर ये ऑब्जेक्ट उछलता है तो उस केस में यहाँ पे जो एच, पहले तो एच वन है, यहाँ पे एच वन है, ठीक है, ये वैल्यू एच वन दे रखी है, ये वैल्यू आपको एच टू दे रखी है, ये एच वन फिर यहां से उछला एच टू तक। तो इस केस में यहाँ पे जो एच टू का मान आता है, H two is equal to ये होता है बेटा E square into H one, ये इसका रिजल्ट होता है, जहां ई क्या है, कोफिशिएंट ऑफ रेस्टिट्यूशन, ठीक है, मतलब प्रत्यावस्थान गुणांक है, ठीक है, प्रत्यावस्थान गुणांक। तो यहाँ से ई की वैल्यू निकालेंगे तो यहाँ से देखिए ई is equal to कितना आएगा, ई is equal to आएगा root of H two upon H one.
Root of H two upon H one, कौन सा ऑप्शन है? सेकंड, ये आ जाएगा इसका result second, root of H two upon H one, ठीक है। चलो अब देखें आगे नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन 25। 25 में आपसे कह रहा है कि एक पहिया विराम से शुरू हो रहा है, मतलब एक व्हील है, यहाँ से एस कैसे स्टार्ट हुआ है, रेस्ट कंडीशन में था पहले, रेस्ट से स्टार्ट हुआ है और ये यूनिफॉर्म एंगुलर एक्सेलरेशन से मूव कर रहा है, ठीक है। तो उसके बारे में बताना है कि प्रथम टाइम में फर्स्ट सेकंड में थीटा वन और अगले एक सेकंड में ये थीटा टू घूमता है, तो थीटा टू और थीटा वन की वैल्यू क्या होगी। तो देखिए किसी एन वे सेकंड में एंगुलर डिस्प्लेसमेंट का जो फॉर्मूला होता है, मतलब कोणीय विस्थापन का जो सूत्र होता है, क्या होता है, theta is equal to omega naught plus alpha by two, two N minus one, ठीक है, ये उसका फॉर्मूला होता है। यहाँ पे ये तो कितना है, ओमेगा नॉट तो जीरो है, ये थीटा एन की बात करें, पढ़ा होगा आपने थीटा एन, ठीक है। तो बच्चों ये plus alpha by two, two N minus one, तो यहाँ से हम देख रहे हैं कि ये जो थीटा एन है, theta n is proportional to क्या आ रहा है, two N minus one, two N minus one के प्रोपोर्शनल है। तो यहाँ से हमसे थीटा वन, थीटा टू बटा थीटा वन पूछा है, थीटा टू बटा थीटा वन, तो थीटा टू की वैल्यू यहाँ रख देंगे टू, तो two into two minus one करेंगे तो कितना हो जाएगा थ्री, फिर यहाँ पे एन को वन रखेंगे तो two into one minus one करेंगे तो वन, तो थ्री बाई वन, तो अनुपात कितना हो गया ये थ्री बाई वन मतलब थ्री हो जाएगा इसका आंसर, ठीक है। चलो अब आगे देखें क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स, क्या कह रहा है ट्वेंटी सिक्स में कि किसी पिंड का जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया है, किसी बॉडी का जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया है, मोमेंट ऑफ इनर्शिया की वैल्यू किस पे डिपेंड करती है, ये हमसे पूछा है। एक तो बच्चों यहाँ पे मोमेंट ऑफ इनर्शिया का फॉर्मूला क्या होता है, I is equal to M R square या M K square. I is equal to M K square की फॉर्म में जहां के रेडियस ऑफ गायरेशन है, ठीक है, घूर्णन त्रिज्या है, तो हर अलग अलग बॉडी की जो आकृति होती है उसके अनुसार यहाँ पे द्रव्यमान वितरण अलग अलग होता है, इसलिए हर बॉडी का मोमेंट ऑफ इनर्शिया भी अलग अलग होता है। जैसे छड़ का अलग होगा, मतलब रॉड का अलग होगा, डिस्क का अलग होगा, स्फीयर का अलग होगा, ठीक है, होलो स्फीयर का अलग होगा। क्यों? क्योंकि सबका मास डिस्ट्रीब्यूशन अलग अलग टाइप से, कहीं पे मास ज्यादा दूर है, कहीं पे सब जगह एक समान रूप से डिस्ट्रीब्यूटेड है। तो क्या मतलब है कि एक तो मास पे डिपेंड करता ही करता है, ठीक है, और एक यहाँ पे उसके मास डिस्ट्रीब्यूशन पे डिपेंड करता है, ठीक है, कोणीय वेग पे डिपेंड नहीं करता, ना ही उसके रंग पे डिपेंड करता है। तो ए एंड सी कौन से ऑप्शन में, थर्ड में, ठीक है, तो इसलिए क्या जाएगा इसका answer third, A comma C, ये टिक करेंगे अपन। ओके, चलो आगे देखें क्वेश्चन नंबर 27। 27 में देखिए आपसे कह रहा है कि इस तरह से एक रॉड है, इसको अपने वन एंड पर पिवोटेड कर रखा है, वन एंड पर कीलकित कर रखा है, तो जैसे छोड़ेंगे ये घूमती नीचे आएगी इस तरह से, ठीक है, तो ये रॉड घूमती नीचे आएगी, इसको वन एंड से पिवोटेड कर रखा है तो छोड़ेंगे, छोड़ते से ये नीचे आएगी इस तरह से, यूं आएगी, ठीक है। तो इस केस में स्टार्टिंग में इसका कोणीय त्वरण क्या होगा, अल्फा, वो निकालना है। तो कैसे निकालते हैं बच्चों, इसको निकालते हैं अपन बलाघूर्ण से, टॉर्क से निकालते हैं। तो देखिए टॉर्क से कैसे निकालेंगे इसको, देखिए यहाँ बच्चों इसकी टोटल लेंथ एल है जिसका मान दे रखा है 1.6, ठीक है, तो इसका जो सेंटर ऑफ मास है कहाँ होगा, यहाँ पे इसका सेंटर ऑफ मास, यहाँ पे इसका द्रव्यमान केंद्र होगा। तो mg force अपन कहाँ दिखाते हैं, सेंटर ऑफ मास पे, ठीक है, mg centre of mass पे, और ये डिस्टेंस कितनी होगी यहाँ से एल बाई टू, ये distance L by two, total distance L है, half distance L by two. तो इस पॉइंट के सापेक्ष ये इधर घूमना चाहेगा, ठीक है, तो मतलब बलाघूर्ण लग रहा है इस पे टॉर्क, तो टॉर्क is equal to क्या होता है बच्चों, torque is equal to, torque is equal to कैसे निकालते हैं, आर क्रॉस एफ से, मतलब यहाँ पे लेंथ डिस्टेंस एंड फोर्स से, तो डिस्टेंस कितनी है L by two into M G. Tau is equal to क्या होता है, आर क्रॉस एफ होता है, आर इंटू फोर्स, तो आर तो डिस्टेंस यहाँ पे एल बाई टू है, फोर्स कितना लग रहा है एम जी, और टो is equal to एक फॉर्मूला आप जानते हैं, tau is equal to I alpha होता है, आई इंटू अल्फा की हमें अल्फा निकालना है, छुपा हुआ है अल्फा, ठीक है, तो L by two M G. अब यहाँ पे इसमें देखिए रॉड है अपने वन एंड के अबाउट, एक सिरे के सापेक्ष ये कील की थे, वन एंड के अबाउट इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया होता है M L square by three. I को लिख देंगे M L square by three रख दिया मैंने, आई को M L square by three alpha L by two M G. अब यहां से हम देखेंगे क्या कट जाएगा, एम से एल लो, एम काट दो, ठीक है, हमें क्या निकालना है, एक एल से एक एल भी कट जाएगा, एक एल से एल भी कट गया, अल्फा निकालना है, तो यहां से अल्फा is equal to क्या है बेटा, अल्फा is equal to three को भेज दें, three G upon two L, alpha is equal to है three G upon two L. बस अब यहाँ पे वैल्यू पुट कर दो, यहाँ पे थ्री बाई टू, ठीक है, जी की फॉर्म में निकालना है, एल कितना दे रखा है आपको यहाँ पे वन पॉइंट सिक्स दे रखा है, कितना दिया है वन पॉइंट सिक्स, ठीक है, तो वन पॉइंट सिक्स दिया है, कोई दिक्कत नहीं है। वन पॉइंट सिक्स में हम एक काम करें, इसको पॉइंट को हटा देंगे, ऊपर टेन लगा देंगे, तो थ्री जी ऊपर कितना हो गया टेन, नीचे कितना हो गया टू इंटू सिक्सटीन, ठीक है, वन पॉइंट सिक्स को मैंने सिक्सटीन अपॉइंट टेन लिख दिया, तो यहाँ से आप देखिए टू से टेन फाइव टाइम्स कट जाएगा, ऊपर कितना हो गया फिफ्टीन जी और नीचे कितना है सिक्सटीन, पंद्रह जी बटा सोलह, ठीक है, क्या आएगा फिफ्टीन जी अपॉन सिक्सटीन, ये इसका आंसर आ जाएगा। चलो अब देखते हैं आगे इसमें जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, ठीक है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट, देखिए ट्वेंटी एट क्या कह रहा है आपसे, यहाँ पे आपसे कह रहा है कि आर वेक्टर इतना दिया है, एफ वेक्टर इतना दिया है, हमें क्या निकालना है, टॉर्क का परिमाण निकालना है, मैग्नीट्यूड, बलाघूर्ण का मान, टॉ is equal to क्या होता है आर क्रॉस एफ, ठीक है, आर क्रॉस एफ वेक्टर होता है, ठीक है, तो इसका क्या कर लेंगे, पहले सदिश गुणा कर लेंगे, आर क्रॉस एफ माना जाएगा I cap J cap K cap की फॉर्म में, फिर उसका क्या निकाल लें, परिमाण, मैग्नीट्यूड ले लोगे तो आंसर आ जाएगा इसका रूट ऑफ फाइव जीरो फोर, ऐसे निकाल लेंगे इसको, ठीक है। चलो आगे देखें क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन, तो ट्वेंटी नाइन ये तो केवल डायरेक्ट फॉर्म में पूछा गया है कि टॉर्क एल में क्या संबंध होता है, ठीक है। देखो यहाँ बच्चों आप जानते हैं जैसे F is equal to F moment force का मान होता है F is equal to DP upon DT, ठीक है, रेखीय संवेग में परिवर्तन की दर को बल कहते हैं, मतलब force equal to rate of change in linear momentum. तो जो, जो यहाँ पे फोर्स होता है वैसा ही एंगुलर मोशन में कौन होता है, टॉर्क, बलाघूर्ण, जो यहाँ पे रेखीय मोशन में, ठीक है, लीनियर मोशन में, लीनियर मोशन में जो ये फॉर्मूला है ये होता है, और बच्चों एंगुलर मोशन में ये होता है फॉर्मूला, एंगुलर मोशन, मतलब घूर्णन गति में F की जगह कौन होता है, टॉ, ठीक है, और बच्चों यहाँ पे P की जगह कौन होता है, L, मतलब कोणीय संवेग होता है। तो यहाँ पे tau is equal to D L upon D T, तो tau is equal to D L upon D T क्या जाएगा, फोर्थ आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो ऐसा अपन देखते हैं tau is equal to D L upon D T की कोणीय संवेग का मान एल आपको दे रखा है, ठीक है। चलो अब आगे देखें इसके अंदर नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए बच्चों क्या कह रहा है नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे, ये रहा next question, question number thirty. Question number thirty देखें, क्वेश्चन थर्टी को आपसे कह रहा है कि एक व्यक्ति घूमते हुए स्टूल पे भुजाएं फैलाए खड़ा हुआ है, मतलब इस तरह को रोटेटिंग स्टूल है, वो ऐसे करे खड़ा हुआ अपने हाथों को फैलाकर, ठीक है, अपने हाथों को फैलाए खड़ा हुआ है। आपसे कहा यदि वह अचानक अपनी भुजाएं समेट ले, ठीक है, मतलब अभी अपना हैंड को यूं कर रखा है, अपनी भुजाओं को ऐसे मोड़ ले, तो अब उसकी रोटेशन की स्पीड पे क्या फर्क पड़ेगा, ठीक है। तो चो क्या होगा यहाँ पे देखिए, अभी अपने हाथों को यूं कर रखा है, जब यूं लेके आएगा तो पास लाने पर उसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया कम हो जाएगा, क्योंकि जो पहले इसके पिंड दूर दूर थे, मतलब हाथ दूर दूर थे, वो सारे अणु पास पास आ गए हैं, मतलब सारे मॉलिक्यूल्स पास पास आ गए, सारे कण पास पास आ गए हैं, तो मॉलिक्यूल्स पास पास आने की वजह से, सारे पार्टिकल्स पास आने की वजह से जड़त्व का मान घट जाएगा, तो इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया घट जाएगा, ठीक है, मोमेंट ऑफ इनर्शिया घट जाएगा, ये आंसर आएगा। लेकिन इसका कोणीय संवेग, कोणीय संवेग नियत रहेगा, J is equal to क्या रहेगा, कांस्टेंट, ठीक है। तो यहाँ पे I की वैल्यू तो क्या हो रही है, डिक्रीज हो रही है, लेकिन बेटा J जो है, J के लिए या L के लिए, J is equal to क्या होता है, I omega, कभी कभी L बोल लेते हैं, I omega, ये चीज क्या रहेगी, कांस्टेंट, ये चीज तो नियत रहेगी, ठीक है। तो ये कांस्टेंट नियत रहने के से I तो देखो यहाँ घट गया है, I यहाँ पे डिक्रीज हो गया है, तो यहाँ से ओमेगा क्या होगा, इंक्रीज, कोणीय चाल बढ़ जाएगी। तो पहला गलत है, कोणीय चाल घटेगा थोड़े ना, बढ़ेगा, ठीक है। कोणीय वेग नियत रहेगा, अरे कोणीय वेग थोड़ा नियत है, कोणीय संवेग नियत है, कोणीय वेग का मान तो बढ़ रहा है और कह रहा है कोणीय संवेग बढ़ जाएगा, नहीं कोणीय संवेग बढ़ नहीं रहा, एंगुलर मोमेंटम तो कांस्टेंट है, तो क्या आएगा आंसर, सेकंड, ठीक है। चलो आगे देखें नेक्स्ट क्वेश्चन, ये रहा आपकी स्क्रीन पर, देखिए क्या कह रहा है नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, क्या कह रहा है आपसे कि एक ठोस चकती है, मतलब एक डिस्क है, इस तरह से रोलिंग मोशन कर रही है, ठीक है, लुढ़क रही है, ठीक है, और यहाँ पे एक आदमी, खड़े आदमी के प्रतिबिंदु एबीसी पे वेग क्या होंगे। तो देखिए जब रोटेशन मोशन कर रही है तो रोटेशन मोशन के कारण देखिए पहले तो बच्चों आगे लीनियर मोशन भी हो रहा है कि रोटेशन मोशन किसे कहते हैं, linear motion plus rotational motion, linear motion plus rotational motion बोलते हैं रोलिंग मोशन, मतलब rolling motion is equal to linear motion plus rotational motion. तो देखो लीनियर मोशन की वजह से सभी पार्टिकल का वेग इधर होगा इस तरह से, सभी पार्टिकल्स का वेग इस तरफ होगा, लीनियर मोशन की वजह से कितना आएगा, वी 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 आएगा, ठीक है। फिर बच्चों यहाँ पे घूर्णन गति भी होगी, रोट, रोटेशन मोशन, तो रोटेशन मोशन के कारण देखिए ये यू घूम रहा है इस तरह से, देखिए इस तरह से रोटेशन आ रहा है, तो इसका स्पर्श की दिशा में जो वेलोसिटी होगी v is equal to omega r या कहते हैं v, तो इसकी आएगी इस तरफ v इस तरफ, जिसका मान v is equal to omega r होगा, इसका आएगा इस तरफ ये v और इसका आएगा इस तरफ ये v।
ठीक है, तो यहाँ से आप देखें इस केस में ए वाले केस में जो आ रही है वैल्यू क्या आ रही है, देखो ए वाले केस में यहाँ पे इसकी दोनों वेलोसिटी सेम डायरेक्शन में, तो वी ए का मान क्या हो जाएगा, दोनों जुड़ जाएंगे, टू we हो गया। अब बी वाले केस में देखिए ये वी और ये वी इधर है तो नेट वेलोसिटी आएगी इस तरफ, तो वी बी का मान क्या आएगा, रूट टू we. दो वेलोसिटी एक दूसरे के परपेंडिकुलर है तो वी बी का मान रूट टू we हो जाएगा। और यहाँ पे सी पे आप देखिए दोनों वेलोसिटीज एक दूसरे के अपोजिट है तो इसलिए वी सी बराबर क्या हो जाएगा, जीरो। तो कौन सा ऑप्शन ऐसा है, यहाँ पे ए बी सी का वेग पूछा है, ए का मान तो टू we, B वाले का रूट टू we और सी वाले का जीरो, तो आंसर आ जाएगा second two V root two V and zero. ठीक है, चलो आगे देखें क्वेश्चन नंबर थर्टी टू क्या कह रहा है, थर्टी टू। देखिए बच्चों क्वेश्चन नंबर थर्टी टू को सोचिए क्या कह रहा है आपसे, काफी सिंपल क्वेश्चन है, अच्छा क्वेश्चन है। एक स्प्रिंग का आवर्तकाल टी है, time period of a spring is T, ठीक है, इसको टू पार्ट्स में अपन कट कर रहे हैं, ठीक है, और फिर यहाँ पे time period of one part के बारे में आपसे कह रहा है एक स्प्रिंग पेंडुलम है। देखिए जब भी अपन कट करते हैं तो कटिंग करने पर जो के का मान है, ठीक है, के जो स्प्रिंग कांस्टेंट के, ये प्रोपोर्शनल होता है one upon its natural length, इसकी जो वास्तविक लंबाई है, ठीक है, प्राकृतिक लंबाई, उसके व्युत्क्रमानुपाती होता है। तो यहाँ से अपन कटिंग कर रहे हैं तो कटिंग करने से एल डैश कितना हो गया, एल बाई टू, ठीक है, आपने यहाँ पे कटिंग की है तो कटिंग करने से लेंथ क्या हो गई, हाफ हो गई है, तो लेंथ हाफ होने से के डैश कितना हो गया यहाँ पे, टू के, लेंथ हाफ हो गई है, के डैश का मान मतलब स्प्रिंग नियतांक का मान टू के हो जाएगा। अब स्प्रिंग पेंडुलम का जो टाइम पीरियड होता है क्या होता है, two pi under root of M upon K. तो यहां से टी प्रोपोर्शनल टू क्या आ रहा है, one upon under root of K. K का मान यहाँ पे दुगना हो गया है, ठीक है, तो टू टाइम्स हो गया है, तो यहाँ से के का मान टू टाइम्स हो गया है, इसलिए यहाँ पे कितना हो जाएगा ये रूट टू टाइम्स, ठीक है, तो रूट टू टाइम्स ये आ जाएगा मान एक बटा रूट टू गुना, ठीक है, तो कौन सा रहा है एक बटा रूट टू गुना, कौन सा आंसर है, ये रहा सेकंड, वन अपॉन एन। अच्छा यहाँ पे एन पार्ट्स किए, चलो मैंने दो पार्ट्स करके दिखा दी, ऐसे दो की जगह एन रख दो, एन पार्ट्स करेंगे तो एल बाई एन हो जाएगा, के डैश का मान एन के हो जाएगा, ठीक है, तो के का मान एन के हो रहा है तो one upon root N times, एक बटा रूट एन गुना, तो कौन सा आंसर आ गया सेकंड, ऐसे अपन कर सकते हैं, ठीक है। चलो थर्टी टू के बाद देखें thirty three question, question number thirty three आपसे कह रहा है कि यहाँ पे एक सरल आवर्त गति हो रही है, एस एम हो रही है, जिसमें ए का एक्स के साथ ग्राफ ये रखा है। अच्छा ए और एक्स में रिलेशन क्या होता है बेटा, A is equal to omega square X, ठीक है, अगर अपन परिमाण की बात करें और चिन्ह की सहित बात करें तो A is equal to minus omega square X होता है, ठीक है। तो यहां से ये जो थीटा है मतलब स्लोप जो है, तो टेन थीटा मतलब टेन फोर्टी फाइव डिग्री किसको बताएगा यहाँ पे, ओमेगा स्क्वायर को, परिमाण जो है इसका ओमेगा स्क्वायर को बताएगा टेन फोर्टी फाइव डिग्री। तो यहाँ से टेन फोर्टी फाइव डिग्री किसको बता रहा है, ओमेगा स्क्वायर को, ठीक है। तो यहाँ से टेन फोर्टी फाइव कितना होता है, वन ओमेगा स्क्वायर, तो ओमेगा is equal to one. अब ओमेगा is equal to होता है two pi upon capital T is equal to one, तो टी is equal to कितना हो गया, टू पाई सेकेंड, फोर्थ आंसर आ जाएगा इसका, ठीक है। चलो अब आ गए हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर पे। थर्टी फोर क्या कह रहा है आपसे, देखिए थर्टी फोर आपसे कह रहा है कि एक पेंडुलम है, लिफ्ट में दोलन कर रहा है, ऑसिलेशन कर रहा है, ठीक है। लिफ्ट ऊपर की ओर एक समान त्वरण से गति चालू कर दे तो आवर्तकाल पे क्या फर्क पड़ेगा। तो लिफ्ट बच्चों ऊपर की ओर त्वरित गति कर रही है तो इससे प्रभावी ग्रेविटी, इफेक्टिव ग्रेविटी का मान बढ़ जाएगा, क्योंकि सूडो बल नीचे लगेगा, सूडो फोर्स नीचे लगेगा, ठीक है। तो यहाँ से अब देखिए टी बराबर क्या होता है, two pi under of L upon G, ठीक है। तो यहाँ से जी की वैल्यू ऊपर जा रहा है, ठीक है, तो यहाँ से जी की वैल्यू क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी, तो जी बढ़ जाएगा तो टी का मान क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। ग्रेविटी इंक्रीज हो रही है, प्रभावी ग्रेविटी इंक्रीज हो रही है, तो टी की वैल्यू कम हो जाएगी, तो इसका आंसर आ जाएगा सेकंड, ठीक है। चलो थर्टी फोर के बाद देखें क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव। थर्टी फाइव क्या कह रहा है, देखो यहाँ पे आपसे कह रहा है पृथ्वी के अंदर से दूरी आर के साथ गुरुत्व विभव का मान सही है। कौन सा ग्राफ है ग्रेविटेशनल पोटेंशियल का, तो ग्रेविटेशनल पोटेंशियल ग्राफ तो आप जानते हैं ये होता है, सेकंड ग्राफ बनता है इसका, v versus are graph, ठीक है। मतलब यहाँ पे इस तरह से अंदर सेंटर पे पोटेंशियल हाईली नेगेटिव होता है, हाईली नेगेटिव, ठीक है, और सरफेस पे एवरेज वैल्यू होती है, और यहाँ पे आगे इन्फाइनाइट पे आते आते हैं तो ये लगभग जीरो के आसपास आते आता है। तो ग्राफ इस तरह आता है किस पे, पोटेंशियल का डिस्टेंस का ग्राफ, ठीक है। चलो आगे देखें क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स। क्वेश्चन थर्टी सिक्स ये रहा, क्या कह रहा है, पहले आपसे कह रहा है कि यंग प्रत्यास्था गुणांक का वाई है, यंग मॉडुलस की वैल्यू वाई है, ठीक है। अब यदि लंबाई एल बाई टू और त्रिज्या आर बाई टू कर दें तो यंग मॉडुलस पे क्या फर्क पड़ेगा। अरे बच्चों यंग मॉडुलस किस पे डिपेंड करता है, केवल उसके पदार्थ पे डिपेंड करता है, मटेरियल पे, उसकी लेंथ विड्थ पे डिपेंड नहीं करता, ना लेंथ पे, ना उसकी रेडियस पे, ना उसके डायमीटर पे, केवल डिपेंड करता है मटेरियल पे। मटेरियल आपने चेंज किया नहीं, इसलिए यंग मॉडुलस वही रहेगा, तो आंसर आएगा वही, ठीक है। चलो अब देखें आगे नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ पे आपसे नेक्स्ट क्वेश्चन कहा जा रहा है कि पृथ्वी अपनी अक्ष के परित घूर्णन बंद कर दे तो यहाँ पे गुरुत्वीय त्वरण का परिमाण क्या होगा। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे घूर्णन का इफेक्ट, पृथ्वी के रोटेशन का इफेक्ट कहाँ पड़ता है, उसके इक्वेटर पे, ठीक है, उसकी भूमध्य रेखा पे पड़ता है, ग्रेविटी पे पड़ता है, भूमध्य रेखा की ग्रेविटी पे, ठीक है। तो जितनी हाई स्पीड से अर्थ रोटेट करेगी, ग्रेविटी पे रखे पिंडों पर बाहर की ओर जो अपकेंद्री बल है, ठीक है, बाहर की ओर जो सेंट्रीफ्यूगल फोर्स है, मतलब सूडो फोर्स है, वो बढ़ जाएगा, जिससे उसका इफेक्टिव वेट कम हो जाएगा, ग्रेविटी कम हो जाएगी, ठीक है। और हमसे यूं कह रहा है कि अगर वो अपने घूर्णन कम कर दे, रुक रोक दे, तो उस केस में अब यहाँ पे बाहर की ओर जो सूडो बल लग रहा है वो लगना बंद हो जाएगा। तो इसलिए यहाँ पर कहां पे, भूमध्य रेखा पर, भूमध्य रेखा पर ग्रेविटी का मान बढ़ जाएगा। पोल पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, ध्रुवों पर, ध्रुवों पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा, इक्वेटर भी जो हम देख रहे हैं उनकी ग्रेविटी बढ़ जाएगी। तो यहां से पहला कह रहा है कि इसके अंदर पृथ्वी की सतह के सही बिंदुओं पर बढ़ जाएगा मान, गलत है। ध्रुवों पर बढ़ेगा, गलत है, ध्रुवों पर तो नियत रहेगा, ध्रुवों पर परिवर्तित नहीं होगा, यह आएगा इसका आंसर, ठीक है, थर्ड। चलो आगे देखें क्वेश्चन नंबर 38। 38 में आपसे क्या कह रहा है कि पृथ्वी सूर्य के चारों ओर चक्कर लगा रही है इस प्रकार से, तो पृथ्वी की चाल सर्वाधिक कहां पर है? तो बच्चों देखो यहाँ पे ये पृथ्वी इसके जब चारों चक्कर लगा रही होती है इस तरह से, ये पृथ्वी का पथ दिखा रखा है, इस प्रकार चक्कर लगा रही है इस दिशा में, ठीक है, घूम रही है लगातार इस तरह से, ठीक है। तो बच्चों यहाँ पे इसका जो कोणीय संवेग है, कोणीय संवेग ये v, ठीक है, और यहाँ से यहाँ तक इसकी दूरी को ले लें r, ये r है, ठीक है। तो उसका कोणीय संवेग जो होता है बेटा j is equal to M V R का मान क्या रहता है, कांस्टेंट, नियत रहता है। जब भी इस तरह से पृथ्वी घूर्णन कर रही है सूर्य के चारों ओर, ठीक है, तो इसका एम वी आर कांस्टेंट है, एम तो वैसे नियत है, वेग और आर, देखिए वी समानुपाती क्या आएगा वन अपॉन are. तो जहां पे आर सबसे छोटी होगी वेग का मान सबसे ज्यादा आएगा। छोटी सबसे कहां पे आ रही है, इस जगह, तो यहाँ पे आर का मान सबसे छोटा है, ठीक है, आर is equal to यहाँ पे सबसे छोटा आ रहा है, स्मॉल आ रहा है, ठीक है, इसलिए यहाँ पे इस जगह वेलोसिटी सबसे ज्यादा आएगी ए पर, तो ए पर वेलोसिटी सबसे ज्यादा आएगी, ठीक है। चलो 39 देखते हैं अपन आगे क्या कह रहा है 39, देखिए 39 क्वेश्चन नंबर ये रहा 39। तो 39 में आपसे कह रहा है कि यदि उपग्रह की पृथ्वी से ऊंचाई पृथ्वी की त्रिज्या में नगण्य है, पृथ्वी की त्रिज्या की तुलना में नगण्य है, तो उपग्रह का कक्षीय वेग क्या होगा, ऑर्बिटल वेलोसिटी बतानी क्या होगी। ऑर्बिटल वेलोसिटी का फॉर्मूला क्या होता है, V O is equal to root of G M upon small R. Small R क्या है, ऑर्बिटल रेडियस, कक्षीय त्रिज्या। अब बच्चों आपसे कह रहा है कि भूमध्य यो ये उपग्रह है ये पृथ्वी के अति निकट चक्कर लगा रहा है, सतह के अति निकट चक्कर लगा रहा है, तो यहाँ पे इस केस में इसकी जो ऑर्बिटल रेडियस है ये उसकी अर्थ की रेडियस के बराबर होगी, ठीक है, अर्थ की रेडियस के लगभग बराबर होगी, इसलिए यहाँ पे कैपिटल आर लिख सकते हैं इसको, ठीक है, small R is equal to capital R, क्योंकि अर्थ की सरफेस के काफी नियर मूव कर रहा है। अब बच्चों यहाँ पे इसमें हम एक काम करें, ऊपर नीचे आर से मल्टीप्लाई कर दें तो G M R square into R कर सकते हैं। ऊपर नीचे मैंने आर से मल्टीप्लाई कर दिया। अब यहाँ पे इसमें देखिए ये किसको शो करता है, जी को, जी एम बटा आर स्क्वायर जी को शो करता है, और ये आर, तो रूट जी आर कौन सा आंसर आएगा, चौथा, ये बन जाएगा इसका रिजल्ट, ठीक है। चलो क्वेश्चन नंबर 40 अपन देखें क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर 40, ये रहा। साबुन के दो बुलबुले जिनकी त्रिज्याएं आर वन are to हैं, ठीक है, 4 सेंटीमीटर 5 सेंटीमीटर है, उभयनिष्ठ पृष्ठ एस वन एस टू एक दूसरे को स्पर्श कर रहे हैं, इनकी त्रिज्या क्या होगी, मतलब इस कॉमन पृष्ठ की रेडियस निकालनी क्या होगी, ठीक है। कॉमन पृष्ठ की रेडियस है बेटा, इसका फॉर्मूला होता है क्या होता है, R is equal to, R is equal to होता है R two minus R one, sorry R two R one upon R two minus R one, ये इसका फॉर्मूला होता है।
R two R one upon R two minus R one, ये इसका फॉर्मूला होता है, ये पढ़ते हैं अपन सरफेस टेंशन वाले चैप्टर में, ठीक है। R two R one, R two यहाँ पे फाइव, आर वन यहाँ पे फोर है, ठीक है, बटे में फाइव माइनस फोर करेंगे कितना आ जाएगा ट्वेंटी, ठीक है, तो ट्वेंटी सेंटीमीटर सेकंड ये इसका आंसर आ जाएगा, ठीक है, आई समझ में। चलो आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन, क्या कह रहा है फोर्टी वन, देखिए आपसे कह रहा है केश तली में ऊंचाई एच और उसकी त्रिज्या में क्या संबंध होता है, तो बच्चों जूरीन लॉ होता है, जूरीन का नियम जिसमें पढ़ते हैं एच प्रोपोर्शनल टू क्या होता है वन अपॉन are, तो इसके अकॉर्डिंग कौन सा आंसर आएगा second, H proportional to one upon R, ठीक है। चलो क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू क्या कह रहा है फोर्टी टू, यहाँ पे एक ठोस गोली गेंद को शांत द्रव में छोड़ा जाता है, ठीक है, और निम्न से किस चित्र के अनुसार इसकी सही वेग होगा ये बताना है। तो बेटा देखो स्टार्टिंग में तो उसका वेग बढ़ेगा, द्रव के अंदर किसी गेंद को गिरा रहे हैं तो नीचे जाने पर, ठीक है, एमजी बल लग रहा है नीचे की ओर, एमजी फोर्स नीचे लग रहा है, ठीक है, और इस पे उत्प्लावन बल बायोन्सी फोर्स लग रहा है अपवर्ड, तो स्टार्टिंग में तो एमजी फोर्स ज्यादा होता है, ठीक है, उत्प्लावन बल तो फिक्स है, ठीक है, एमजी का मान स्टार्टिंग में ज्यादा होता है उत्प्लावन बल से है, तो एमजी फिक्स, उत्प्लावन बल भी फिक्स है, लेकिन एमजी का मान ज्यादा है, तो इसलिए गेंद नीचे की ओर एक्सेलरेशन मोशन करती है, त्वरित गति करती है, वेग बढ़ता है। लेकिन जैसे वेग बढ़ते आता है इस पे विपरीत दिशा में अपोजिट डायरेक्शन में एक विस्कस फोर्स लगने लगता है, शान बल लगने लगता है, जिसे बोलते हैं द्रव का घर्षण बल, ठीक है। तो ऊपर की ओर घर्षण बल बढ़ते आ रहा है, तो ठीक है, थोड़ी देर बाद घर्षण बल बढ़ते बढ़ते जो यहाँ पे विस्कस फोर्स है ऊपर की ओर बढ़ते बढ़ते इस viscous force, force, viscous force and buoyancy force, ठीक है, इन दोनों का योग नीचे एमजी के संतुलित कर लेता है, एमजी को संतुलित कर लेता है, एमजी के बराबर हो जाता है। तो उस केस में इस गेंद पर नेट फोर्स क्या हो जाएगा जीरो, तो इसलिए वेलोसिटी बढ़ना बंद हो जाएगी, नेट फोर्स जीरो हो गया है। तो पहले वेग बढ़ रहा था, बाद में वेग बढ़ना बंद हो गया है, तो कौन सा ऑप्शन है ये सी, मतलब इसे सीमांत वेग की स्थिति आ जाएगी, तो आंसर ये आ जाएगा बी आ जाएगा इसमें। मतलब इस तरह से ग्राफ बनता है इसका, पहले वेलोसिटी बढ़ रही है, बाद में सीमांत वाली स्थिति आ गई, टर्मिनल वेलोसिटी आ गई है, तो इसलिए ये आंसर अपन टिक करते हैं फोर्टी टू का, ठीक है। चलो फोर्टी थ्री अपन देखें क्या कह रहा है फोर्टी थ्री में, पानी की एक गोली बूंद है, इसकी त्रिज्या वन एम एम है, ठीक है, पृष्ठ तनाव इतना है, तो बूंद के बाहर और अंदर दाब में अंतर क्या होगा? अरे सिंपल बच्चों क्या पूछा है, दाब आधिक्य पूछ रहा है, एक्सेस प्रेशर, ठीक है, एक्सेस प्रेशर वाटर ड्रॉप के अंदर एक्सेस प्रेशर कितना होता है टू टी अपॉन are, ठीक है, क्या होती है value two T upon R, excess pressure की वैल्यू। तो ठीक है बच्चों, एक्सेस प्रेशर की वैल्यू क्या बताई आपको मैंने, टू टी अपॉन are, ठीक है। अब यहाँ पे इसकी वैल्यू पुट कर दो, तो यहाँ पे टी का मान आपको कितना दे रखा है, टी आपको दे रखा है यहाँ पे seventy into ten power minus three, ठीक है, और यहाँ पे आर इसकी त्रिज्या दे रखी है वन एम एम, मतलब ten power minus three, ten power minus three ये कट गए, तो सेवेंटी इंटू टू करेंगे वन फोर्टी आ जाएगा इसका answer, one forty newton per metre square, ठीक है, क्लियर। चलो आगे देखें क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर, 44 में आपसे इस तरह कह रहा है कि तीन ट्यूब है ऐसे जुड़ी हुई है, ठीक है। तो बच्चों यहाँ से वाटर एंटर कर रहा है, यहाँ से और यहाँ से बाहर निकल रहा है। तो हम जानते हैं बच्चों जितना वाटर यहाँ से इसमें एंटर करेगा उतना ही टोटल वाटर यहाँ से बाहर भी निकलेगा, ठीक है। तो यहाँ से हम क्या करेंगे, total Q in is equal to क्या करेंगे, टोटल क्यू आउट। क्यू यहाँ पे क्या है, रेट ऑफ फ्लो, ठीक है, द्रव के प्रवाह की दर है, रेट ऑफ फ्लो, जो कि अपन जानते हैं ए इंटू we के रूप में होती है। तो पहले बच्चों यहाँ पे इनसाइड इन कितना हो रहा है, यहाँ पे ए इंटू we, मतलब ए इंटू we कितना है यहाँ पे थ्री, ठीक है, बराबर आउट यहाँ से निकल रहा है ये 1.5 इंटू ए, मतलब वही ए इंटू we कर रहे हैं वापस 1.5 इंटू ए, और यहाँ पे कितना है प्लस में फिर v into one point five A, ठीक है। मतलब क्या किया मैंने, A one V one is equal to A two V two plus A three V three, ये कर दिया मैंने। A one V one is equal to A two V two plus A three V three, total Q in is equal to total Q out, ठीक है। तो यहाँ से आप देख सकते हैं इसके अंदर ये we to का मान एक पॉइंट पांच है, ठीक है। तो यहाँ से देखिए ए सब जगह कट जाएगा, ये लो ए तो सब जगह मैंने कैंसिल कर दिया ए, ठीक है। तो इस थ्री में से 1.5 माइनस करेंगे तो 1.5 बचेगा इधर, ठीक है। और ये कितना है 1.5 वी, तो यहाँ से 1.5 से 1.5 भी काट दो, कितना आ गया 1, तो आंसर आ जाएगा ये 1 मीटर पर सेकेंड, ये आ जाएगा इसका रिजल्ट, ठीक है। चलो अब देखते हैं आगे अगला क्वेश्चन, ये रहा आपकी स्क्रीन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है बच्चों, किसी वस्तु का तापमान 140 एफ है तो सी पर उसका मान क्या होगा डिग्री सेल्सियस स्केल पे। तो हम जानते हैं एक फॉर्मूला होता है डिग्री सेल्सियस एंड फ़ारेनहाइट में, C upon five is equal to F minus thirty two upon nine, ठीक है, F minus thirty two upon nine ये रिलेशन होता है। सी पे इसका मान निकालना है, ठीक है। तो यहाँ से एफ हमें कितना दे रखा है, एफ दे रखा है 140, तो 140 माइनस थर्टी टू अपॉन नाइन आपको करना है, ठीक है। तो यहाँ से सॉल्व कर लो, यहाँ से आप सॉल्व करेंगे तो सी की वैल्यू कितनी बन जाएगी 60 डिग्री सेल्सियस। यहाँ से आप निकाल लो, सी is equal to आ जाएगा 60 डिग्री सेल्सियस, ठीक है। तो सी का मान 60 आ जाएगा, तो कौन सा आंसर हो गया फोर्थ, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे अगला क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, देखिए क्वेश्चन नंबर 46। क्वेश्चन नंबर 46 आपसे कह रहा है कि इस तरह से बच्चों यहाँ पे एक शीट है, इसको अगर अपन गर्म करेंगे तो यहाँ पे डिस्टेंस ए बी और बी सी पे क्या फर्क पड़ेगा। अपन जानते हैं बच्चों एक चीज होती है थर्मल एक्सपेंशन, ऊष्मीय प्रसार। किसी वस्तु गर्म करते हैं तो उसकी सभी लंबाइयां क्या होती है, इंक्रीज होती है, एवरी लेंथ इंक्रीज होती है। तो यहाँ से ए से बी तक की लेंथ भी इंक्रीज होगी, बी से सी तक की लेंथ इंक्रीज होगी, मतलब पूरी तरह से एक्सपेंड करेगा, चारों तरफ से बढ़ेगा ये, ठीक है। सारी लेंथ इसकी इंक्रीज होगी, ए से बी तक वाली भी डिस्टेंस इंक्रीज होगी, बी से सी तक वाली भी इंक्रीज होगी। तो हमेशा याद रखें, ठीक, जब भी किसी शीट को गर्म करते हैं, किसी वस्तु गर्म करते हैं तो उसकी प्रत्येक लंबाई बढ़ती है, एवरी लेंथ में इंक्रीमेंट होता है, ठीक है। तो क्या होंगे, दोनों बढ़ेंगी, ये आ जाएगा इसका फर्स्ट आंसर, ठीक है। तो 47 अब देखें क्वेश्चन नंबर 47, देखिए क्या कह रहा है बच्चों आपसे 47 में। अब यहाँ पे वी और टी के मध्य ग्राफ दे रखा है, आयतन और टेम्परेचर के बीच में।
दो अलग अलग दाब पर कौन सा दाब ज्यादा है यह बताना है हमें। तो देखिए यहाँ बच्चों अगर मैं एक हॉरिजॉन्टल लाइन खींचूं, क्षैतिज रेखा, तो ये हॉरिजॉन्टल लाइन किसको बता रही है, volume is equal to constant को, volume is equal to constant बता रही है हॉरिजॉन्टल लाइन। तो दो जगह काट रही है, तो यहाँ पर और एक यहाँ पर। इन पॉइंट्स को नीचे लेके आए, इसको और इसको। देखिए P2 वाला ग्राफ है, इसको नीचे लेके आ रहे हैं तो ये पॉइंट क्या है T2। P1 वाला ग्राफ है, इस पॉइंट को नीचे लेके आए तो T1, ठीक है। अब बच्चों यहाँ पे वॉल्यूम अगर कांस्टेंट होता है तो आप जानते हैं वॉल्यूम अगर बच्चों कांस्टेंट है, ठीक है, तो इस केस में प्रेशर प्रोपोर्शनल टू क्या होता है, टेम्परेचर। तो यहाँ से हम देख रहे हैं T1 बड़ा है, ठीक है, T1 greater than T2 है, इसलिए बच्चों यहाँ पे P1 की वैल्यू ग्रेटर देन P2 आएगी, पहला आंसर आ जाएगा, क्योंकि ग्राफ में हम देख रहे हैं T1 greater than T2 है, इसलिए P1 greater than P2 होगा, ठीक है। चलो आगे देखते हैं इसके अंदर क्वेश्चन नंबर 48। 48 आपसे कह रहा है नियत दाब और नियत आयतन पे द्विपरमाणु गैस की मोलर ऊष्माधारिता बतानी है। मतलब आपको क्या निकालनी है, ratio of molar heat capacity of diatomic gas at constant pressure at constant volume. तो सीधी सी बात है, आपसे ये गामा पूछ रहा है आपसे, gamma is equal to CP upon CV होता है, ठीक है, जिसका मान क्या होता है सात बटा पांच, ठीक है, डायटोमिक गैस के लिए सेवन बाई फाइव होता है। ओके, चलो अब आगे देखें क्वेश्चन नंबर 49, ठीक है, लास्ट स्टेज पहुँचे हैं, 49 तक पहुँच गए हैं, ठीक है। आपसे कह रहा है कि 10 मीटर लंबा एक इस्पात का तार है, ठीक है, यहाँ पे स्टील वायर है, इसका मास 0.2 किलोग्राम दे रखा है, तार में तनाव 800 न्यूटन है, टेंशन 800 न्यूटन है, तो इसकी तरंग वेलोसिटी कितना नहीं पता नहीं क्या होगी। तो अपने वेव वेलोसिटी का फॉर्मूला होता है v is equal to root of T upon mu. Mu यहाँ पे क्या है, मास ऑफ यूनिट लेंथ, ठीक है, एकांक लंबाई का द्रव्यमान, ठीक है। तो यहाँ से टेंशन फोर्स रखें, तनाव कितना है 800 न्यूटन, ठीक है, डिवाइड बाय म्यू, म्यू क्या है मास अपॉन लेंथ, मतलब एकांक लंबाई का द्रव्यमान, मास ऑफ यूनिट लेंथ, तो यहाँ से मतलब मास अपॉन लेंथ, मास कितना है 0.2, लेंथ कितनी है इसकी 10, ठीक है। तो यहाँ से ये वैल्यू क्या हो जाएगी, तो यहाँ पे इसको डिवाइड करेंगे तो डिवाइड करने पे यहाँ पे पॉइंट यहाँ से हटा दो, नीचे 100 हो जाएगा, ठीक है, तो ऊपर ले आएँगे, कितना बन गया ये, ये हो जाएगा 8000 और नीचे 2 है मतलब 4000, मतलब फोर सॉरी 40,000 ये हो जाएगा, ठीक है। तो इसका अपन रूट करें तो रूट करने पे कितना आ जाएगा 200, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे पॉइंट ला के नीचे टेन हंड्रेड कर देंगे, 100 ऊपर जाके कितना बन गया यहाँ पे 80,000, 80,000 डिवाइड बाय 2 करेंगे तो 40,000, इसका रूट करेंगे 200, तो आंसर आ गया कौन सा, थर्ड, 200 मीटर पर सेकेंड। चलो अब आगे बच्चों लास्ट क्वेश्चन पे आगे देखिए, आखिरी क्वेश्चन क्या कह रहा है आपसे, क्वेश्चन नंबर 50। क्वेश्चन नंबर 50 में आपसे कह रहा है कि एक प्रगामी तरंग की समीकरण दे रखी है, प्रोग्रेसिव वेव की इक्वेशन दे रखी है, इसमें सारे मान है, कौन सा कथन सत्य है बताना है आपको। तो बच्चों पहले v, v is equal to देखें 5 सेंटीमीटर पर सेकंड बोला है, v कैसे निकालते हैं, v is equal to omega upon k करके, V is equal to omega upon k। Omega यहाँ पे क्या होता है, टी का मल्टीप्लायर। तो एक काम करें, पहले बच्चों इसको अंदर मल्टीप्लाई करते हैं इस क्वेश्चन को, पाई को अंदर तो क्या बन जाएगा फोर साइन, ठीक है, पाई को अंदर मल्टीप्लाई करेंगे तो pi by five into T, ठीक है, फिर minus pi by nine into x, ठीक है, फिर यहाँ पे मल्टीप्लाई करेंगे तो plus pi square upon six, pi square upon six metre, ये वैल्यू आई है, ठीक है। मल्टीप्लाई करने पर कुछ नहीं, हमने पाई को अंदर मल्टीप्लाई कर दिया तो pi by five T minus pi by nine x plus pi square upon six. अब देखिए यहाँ पे ओमेगा क्या होता है, टी का मल्टीप्लायर, टी का मल्टीप्लायर कौन है, पाई बाई फाइव है, ठीक है, और के कौन होता है, एक्स का मल्टीप्लायर, जो कि यहाँ पे पाई बाई नाइन की फॉर्म में है, पाई बाई नाइन, तो पाई से पाई कट गया, कितना आ गया nine by five, nine by five, जो कि पहला ऑप्शन क्या है, गलत है, तो नाइन बाई फाइव आना चाहिए, तो फाइव गलत है, ठीक है। अब बच्चों आपसे कह रहा है कि इसके अंदर लैम्डा, तो लैम्डा कैसे निकालते हैं, देखो k is equal to होता है टू पाई अपॉन लैम्डा, ठीक, k is equal to two pi upon lambda, या कहते हैं lambda is equal to two pi upon k, ठीक है, lambda is equal to two pi upon k। तो यहाँ पे रखें, चलो k का मान, k कितना है, k यहाँ पे कौन है, पाई बाई नाइन, तो पाई बाई नाइन रख दो, पाई बाई नाइन रखेंगे तो पाई से पाई कट गया, कितना आ गया एटीन, बिल्कुल ये आंसर सही है, लैम्डा is equal to क्या हो गया एटीन। चलो तीसरा भी देख लें, एम्पलीट्यूड कितना है इसका फोर, जो कि यहाँ पे साइन के बाहर का लिखा है फोर, वो इसका आयाम है एम्पलीट्यूड, यहाँ तो पॉइंट जीरो फोर लिखा है, गलत है। फ्रीक्वेंसी पचास हर्ट्ज, फ्रीक्वेंसी कैसे निकालते हैं, ओमेगा अपॉन टू पाई से, omega is equal to two pi f, f is equal to omega upon two pi. Omega यहाँ पे कितना है, ओमेगा, ओमेगा मतलब यहाँ पे ये रहा पाई बाई फाइव, ये पाई बाई फाइव है, ठीक है, अपॉन टू पाई करेंगे तो कितना हो गया ये नीचे वन अपॉन टेन, तो फ्रीक्वेंसी तो वन अपॉन टेन है, यहाँ फिफ्टी लिखा है, मतलब ये भी गलत है, ये भी गलत है, तो कौन सा आंसर आ गया इसका, सेकंड, ठीक है। इस तरह अपन ने ये सारे क्वेश्चन का सॉल्यूशन बढ़िया तरीके से सॉल्व किया, ठीक है। आशा करता हूं आपको सब कुछ बढ़िया समझ में आया होगा, सारे क्वेश्चन पेपर भी आपको अच्छा गया होगा, अच्छे मार्क्स आपके आए होंगे। चलो फिर मिलते हैं, ओके, गुड बाय।